हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप बहुत ही अच्छे होंगे और बहुत ही खुश होंगे, सभी आपकी फैमिली में भी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका GST के एक और नए सेशन में। और आज आपको कुछ कुछ चेंज लग रहा होगा, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा ही चेंज लग रहा होगा। एक्चुअली जो सेटअप है वो थोड़ा सा चेंज हुआ है। क्यों चेंज हुआ है? क्योंकि अब जो है हम स्टार्ट करेंगे अपना प्रैक्टिकल वाला पोर्शन। अब आपको मैं प्रैक्टिकल स्टार्ट करवाऊंगा। सो प्रैक्टिकल में आपको मुझे एक्सेल की ज़रूरत पड़ती है, मुझे काफ़ी सारे फंक्शंस, काफ़ी यूटिलिटी डाउनलोड करनी पड़ेगी। बिल्कुल डिटेल में समझाऊंगा, टेंशन ना लो, बिल्कुल इन डेप्थ जा करके सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा। GST के पोर्टल पे जा करके सीखेंगे किस तरीके से रिटर्न फाइल होती है और यूटिलिटीज़ का कैसे यूज़ किया जाता है। जो GST की यूटिलिटीज़ होती हैं काफ़ी सारी रिटर्न फाइलिंग के लिए, उनका कैसे यूज़ करना होता है। तो उसके लिए एक्चुअली मुझे काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स यहाँ पर चाहिए थे, तो वो आई पैड पे होना पॉसिबल नहीं था और लैपटॉप में भी जो है कहीं ना कहीं मेरा लैपटॉप थोड़ा सा हैंग कर जाता है। सो I thought जो मेरा बेस्ट सिस्टम है, सिस्टम के थ्रू जो है अब आपकी क्लासेस होंगी। सारी चीज़ जो मैं एक्चुअल करता हूँ क्लाइंट का काम वो आपको दिखाऊंगा, सारी Returns के बारे में समझाऊंगा और आपका प्रैक्टिकल वाला पार्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो जो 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 आपके प्रैक्टिकल सेशंस होंगे वो मैं ट्राई करूंगा। ये वाला जो सेटअप है इस सेटअप में आपके सारे प्रैक्टिकल सेशंस होंगे। प्लस अगर कहीं पर प्रोविजंस हैं जो लॉ रूल हमने ऑलरेडी पढ़े हैं वहाँ पर हमें दूसरा सेटअप जो पहले वाला हमारा सेटअप है वहाँ पर स्विच करके वो मैं करूँगा। बट बट सब कुछ छोड़ो, चलते हैं प्रैक्टिकल पहले समझते हैं। प्रैक्टिकल जाने से पहले, पोर्टल पे जाने से पहले आपको समझना ये ज़रूरी है, हमने काफ़ी सारे टॉपिक्स पढ़े, आपको लेकर के चलता हूँ कहाँ पर जो GST, ये देखिए CGST act हम पढ़ रहे थे और यहाँ पर मैंने आपको क्या छुड़वाया था, मैंने आपको छुड़वाए थे कुछ चैप्टर्स हमारे छूटे हुए थे। कौन कौन से? ये तीन, Returns, पेमेंट और ऑफ टैक्स और रिफंड, इनको अब हम कंटिन्यू करेंगे और साथ में इससे रिलेटेड रूल्स हैं वो हम कंटिन्यू करेंगे। चलिए, सो अब मैं यहाँ पे आपको लॉ में से नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि लॉ में क्या है ना, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं रिटर्न से रिलेटेड जो कि अभी तक अपडेट ही नहीं है। लॉ में मतलब वो चीज़ लिखी है बट प्रैक्टिकली वो चीज़ अभी तक अप्लाई नहीं हुई है। जैसे कि सर GSTR 2 लिखा हुआ है, यहाँ पर Returns के अंदर लिखा हुआ है कि आपको GSTR 2 फाइल करनी है, बट प्रैक्टिकली अभी तक GSTR 2 आई ही नहीं है। यहाँ Returns में लिखा है आपको GSTR 3 फाइल करनी है, बट प्रैक्टिकली GSTR 3 अभी तक आई ही नहीं है। सर ये होता क्या है 3, GSTR 3, GSTR 2 क्या होता है? चलिए सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में पहले समझते हैं। देखिए GST के अंदर आपको काफ़ी सारी Returns फाइल करनी होती हैं, काफ़ी टाइप्स की रिटर्न फाइल करनी होती हैं। तो और अलग अलग क्लास वाइज अलग अलग पर्सन्स को अलग अलग Returns फाइल करनी होती हैं। जैसे कि जैसे कि एक होता है हमारा रेगुलर पर्सन, पहले मैं आपको समझाता हूं जो हमने अभी तक पढ़ा है। एक हमारा रेगुलर पर्सन होता है, रेगुलर पर्सन जिसको GST पे करना होता है। सेक्शन नंबर 9 मुझे जल्दी से बता दो, सेक्शन 9 किस चीज़ का होता है?
Levy and collection of GST. तो सेक्शन 9 के अंदर वो GST कलेक्ट करता है। फिर एक हमने पढ़ा था सेक्शन नंबर 10, जल्दी से बताओ सेक्शन नंबर 10 किस चीज का होता है। देखो अब आपको लॉ ऑलमोस्ट सारा पता है, अब खाली रिटर्न फाइलिंग है जो मैं आपको बताऊंगा। लॉ आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। अगर सेशन स्किप करके आए हो तो ज़रूर मैं रिकमेंड करूंगा, एडवाइस दूंगा कि सारे सेशंस ज़रूर देखो, क्योंकि अब काम आएंगे वो सेशन। अब जो है आपके सर से ऊपर चीज़ें चली जाएंगी अगर आपने सेशन मिस कर दिए। अगर आपको नहीं पता, सेक्शन 10 में हमने पढ़ा था कंपोजिशन लेवी क्या होती है, एक कंपोजिट सप्लायर जो होता है। तो सेक्शन 10 के अंदर हमने पढ़ा था एक कंपोजिट कंपोजिट सप्लायर जो होता है वो सेक्शन 10 के अंदर कवर होता है। रेगुलर टैक्स पेयर जो होता है वो सेक्शन 9 के अंदर अपना टैक्स पे करता है, ठीक है। अब इनको काफ़ी सारी Returns फाइल करनी होती हैं। कितने टाइप्स की रिटर्न होती हैं GST के अंदर, उसको सबसे पहले डिस्कस करते हैं, कौन-कौन सी रिटर्न होती है और किस-किस को वो फाइल करनी होती हैं। देखो GST, पहले आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे देता हूं Returns का। जब GST 2017, अब 2017 की बात है जब हमारा GST आया था इंडिया के अंदर। तो जब GST इंडिया के अंदर आया था तब जो है गवर्नमेंट ने क्या बोला, गवर्नमेंट ने बहुत ही प्यारी स्कीम बताई। क्या स्कीम बताई? अब गवर्नमेंट की स्कीम आप सुनोगे ना आपको लगेगा वाह बहुत ही अच्छी है। गवर्नमेंट ने बोला कि आप जो सेल करते हो, विवेक विवेक जो आप सेल करते हो उसको आप कहाँ दिखाओ, जो चीज़ आप सेल करते हो उसको आप अपनी GSTR 1 के अंदर दिखाओ, जो आपकी Outward Supply है, Outward Supply. अब अभी तक आपने Outward Supply का वर्ड नहीं सुना होगा। सर ये Outward Supply क्या होता है? मैंने आपके सामने एक टर्म रखी Outward Supply, आपने अभी तक नहीं पढ़ा। सप्लाई वाला चैप्टर आपको ध्यान है, जहां पर मैंने आपको टाइप्स ऑफ सप्लाई समझाई थी, वहां पर मैंने आपको Outward Supply नहीं समझाई थी। अब समझाता हूं Outward Supply का मतलब क्या होता है। Outward Supply का मतलब जो भी आपने सेल करी है। अब Outward Supply के अंदर ही कवर हो जाता है हमारा क्या, टैक्सेबल सप्लाई। Outward Supply का मतलब टैक्सेबल सप्लाई नहीं होता, पहले ही बता रहा हूं। टैक्सेबल सप्लाई, टैक्सेबल सप्लाई कौन सी होती है, जिसके ऊपर टैक्स लगता है। इसके अंदर निल रेटेड सप्लाई भी आ जाएगी। क्या बात कर रहे हो सर, निल रेटेड सप्लाई भी आ जाएगी? हाँ बिल्कुल आ जाएगी। GSTR 1 अभी समझाऊंगा ना आपको, अभी पोर्टल पे जाकर के पूरा ओवरव्यू दूंगा GSTR 1 का, और वहां पर आपको निल रेटेड, एग्जाम्प्ट सारी सारी सप्लाई दिखानी होती है। तो उन सभी सप्लाई को जोड़ करके लॉ मेकर ने बोला, अब एग्जाम्प्ट सप्लाई, इसके बाद और देखो एग्जाम्प्ट सप्लाई हो गई हमारी, इसके बाद जीरो रेटेड सप्लाई हो गई, जीरो रेटेड हो गई ना, और भी काफी सारी सप्लाई हमने पढ़ी थी, मुझे जल्दी जल्दी बताओ। इंटर स्टेट सप्लाई हो गई, ठीक है ना, इंटर स्टेट मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट, उसके साथ साथ इंट्रा स्टेट सप्लाई हो गई। तो भैया ये तो काफी टाइप्स की सप्लाई हो गई। इन सभी सप्लाई को जोड़ करके, इन सभी सप्लाई को ऐड करके लॉ मेकर्स ने क्या बोला कि हम एक वर्ड यूज करेंगे GSTR 1 के अंदर आपको Outward Supply दिखानी है। और Outward Supply का मतलब क्या, सभी सप्लाई, किसी भी टाइप की वो सप्लाई हो, taxable supply, nil rate supply, exempt supply, zero rate supply, inter state supply, intra state supply, इन सभी की रिपोर्टिंग आपको कहां करनी पड़ेगी, GSTR 1 के अंदर करनी पड़ेगी, ठीक है।
तो GSTR 1 तो भाई देखो जो गवर्नमेंट ने बोला था और GSTR 1 उस तरीके से अभी काम कर रही है। GSTR 1 बिल्कुल परफेक्ट रिटर्न है जो अभी तक एप्लीकेबल हुई है। उसके बाद अगली रिटर्न आती है। गवर्नमेंट ने बोला था कि भाई आप ना GSTR 1 अगले महीने की 10 तारीख तक कर देना। मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि मैं दिसंबर मंथ की दिसंबर मंथ की क्या भर रहा हूं, दिसंबर मंथ में मैंने सेल करी, तो दिसंबर मंथ में गवर्नमेंट ने बोला अगले महीने के फॉलोइंग मंथ की टेंथ तक आप पे कर देना, फॉलोइंग मंथ के टेंथ तक। लेकिन वो टेंथ नहीं है, गवर्नमेंट ने उसको बढ़ा दिया, इलेवन तक कर दिया। बट मैं अभी 2017 की बातें कर रहा हूँ, 2017 की जब GST आया था हमारा, तो गवर्नमेंट ने बोला कि दिसंबर में जो आपने सेल करी वो 10 दिसंबर तक आप अपनी GSTR 1 के अंदर दिखा देना, उसके बाद आपकी GSTR 1 फ्रीज हो जाएगी और GSTR 1 ना GSTR 2 में चली जाएगी। 2 में, आपके 2 में नहीं, आपके 2 में नहीं, आपने जो इनवॉइसेस डाले हैं, आपने मान लीजिए एक्स लिमिटेड के डाले हैं, एक्स लिमिटेड के आपने 10 इनवॉइसेस डाले अपनी जीएस एक्स, इसको आपने 10 बिल रेज करे हैं इस कंपनी को, तो इस कंपनी के GSTR 2 के अंदर ऑटोमेटिकली चला जाएगा। अब समझो, थोड़ी सी मैं डिफरेंट चीज बता रहा हूं क्योंकि अभी ऐसा नहीं होता है। सो, पहले आप समझो कि गवर्नमेंट का कंसेप्ट क्या था 2017 में जब GST आया, तो गवर्नमेंट ने बोला कि GSTR 1 से 2 के अंदर आ गया। अब जो ये 2 किसका है, अब ये 2 है एक्स लिमिटेड का GSTR 2, एक्स लिमिटेड के GSTR 2 के अंदर आ गया। अब एक्स लिमिटेड के पास क्या ऑप्शन है कि वो इसको एक्सेप्ट कर सकती है या फिर वो रिजेक्ट कर सकती है। इसी तरीके से जो ये कंपनी है, ये मान लीजिए मेरी कंपनी है, विवेक मान लीजिए विवेक की कंपनी है, सो विवेक का जो GSTR 2 होगा मेरे में किसका आ रहा होगा, जिससे मैंने परचेज करी होगी। बात समझो ना, जिससे मैंने परचेज करी होगी उसका डेटा मेरे GSTR 2 में आएगा। मुझे 15 तारीख तक, 10 तारीख तक GSTR 1 फाइल करनी थी, 15 तक मुझे अपनी GSTR 2 के अंदर जाकर के उसको या तो एक्सेप्ट करना था या उसको रिजेक्ट करना था। पॉइंट क्लियर है अभी तक? जी ठीक है सर, ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। उसके बाद में 20 तारीख तक, अगले महीने की 20 तारीख, यानी दिसंबर का अगर डेटा है तो जनवरी की 10 तारीख तक आपको GSTR 1 भरनी है, 15 तारीख तक आपकी GSTR 2 प्रिपेयर होगी। GSTR 2 आपको उसमें डेटा नहीं डालना होता, समझ रहे हो कंसेप्ट। GSTR 2 में आपको कोई डेटा नहीं डालना, GSTR 2 के अंदर ऑटोमेटिकली आपका डेटा आएगा। उसके बाद आप अपनी GSTR GSTR 3B file करो। अब ये GSTR 3B क्या होती है? GSTR 3B government ने बोला कि भाई आपके GSTR 1 के अंदर, मैंने जब आपको ओवरव्यू दिया था GST का, ध्यान करो मैंने क्या बोला था, गवर्नमेंट ने क्या स्ट्रक्चर हमको बताया कि जितना आपने सेल के ऊपर GST दिया, जितना आपने परचेज पे GST दिया उसमें माइनस करो, जो बैलेंस बच रहा है वो पे कर दो। तो GSTR 3B में क्या होता है, GSTR 1 से आपका डेटा ऑटोमेटिकली पिक होकर के आएगा, यानी GSTR 1 का डेटा इसमें से माइनस कर दो GSTR टू का डेटा, और जो बैलेंस बचा वो टैक्स पे कर दो। कितना सिंपल कंसेप्ट। अब ये गवर्नमेंट ने कब बोला था? 2017 में जब GST आया था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया, ऐसा प्रैक्टिकली हो नहीं पाया। ऐसा क्यों नहीं हो पाया सर? GSTR 1 तो अभी भी है, बिल्कुल करेक्ट रिटर्न है, GSTR 1 में कोई इशू नहीं आया। GSTR 1 आपकी बिल्कुल एज it is जो गवर्नमेंट ने बोला था उसी तरीके से अप्लाई हो गई प्रैक्टिकली। लेकिन GSTR 2 और GST, सॉरी ये 3B नहीं था, 3B तो ये बाद में वो मैंने आपको नई चीज़ बता दी, GSTR 3B नहीं था उस टाइम पे, उस टाइम पे खाली GSTR 3 की बात थी कि GSTR 3 में आएगा। लेकिन हो क्यों नहीं पाया सर? इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि, क्योंकि यहां पर अगर इसने बिल फाइल नहीं की तो मेरे 2 में आएंगे नहीं, वो मेरे 2 में नहीं आएंगे तो मैं उसको कैसे अपनी 3B में लूंगा, मेरे को प्रोविजनल बेसिस पे लेना पड़ेगा। तो प्रैक्टिकली बहुत इश्यूज आ रहे थे कि भाई मेरे पास अगर वो इनवॉइस मेरे 2 में नहीं आया तो क्या मैं उसका क्लेम लेकिन 3B में तब भी कर रहा हूँ क्योंकि मैं प्रोविजनल बेसिस पे क्लेम कर सकता हूँ। तो इशू ये आया कि अगर 2 से ऑटोमेटिकली डेटा यहाँ पर लेते हैं तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी, क्योंकि 2 के अंदर हो सकता है इसने लेट फाइल कर दी, भाई मान लो 10 तक करनी है, 10 तारीख तक अगर GSTR 1 file ही नहीं करी मैं, जिससे मैंने परचेज करा है उसने, तो, तो मेरे 2 के अंदर नहीं आया, मेरे 2 के अंदर नहीं आया तो वो 3 में एडजस्ट नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से काफ़ी प्रैक्टिकल इश्यूज आए और गवर्नमेंट को भी लगा कि भाई ये सारी चीज़ तो बिल्कुल ऑटोमेटेड हो गई, यहाँ पे तो किसी के इंटरफेरेंस की ज़रूरत ही नहीं है, भाई सप्लायर वेंडर जो है आपस में एक दूसरे से लड़े जा रहे हैं, तुमने रिटर्न फाइल नहीं करी, तुमने ये नहीं करा, तुमने वो नहीं करा। तो गवर्नमेंट को लगा कि भाई प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसीलिए गवर्नमेंट ने बोला कि 2 नहीं लाएंगे हम, 2 नहीं लाएंगे, 2 की जगह पर लेकर के आएंगे GSTR 2A। मेरे साथ बोलो कौन सी रिटर्न लाएंगे? GSTR 2A लेकर के आएंगे, 2A, this is GSTR 2A। तो गवर्नमेंट GSTR 2 लेकर के नहीं आई, GSTR 2A लेकर के आई। Now 2A के अंदर भी वही चीज़ होती है, 2A के अंदर भी आपके जो सप्लायर है उसने अपनी GSTR 1 file करी, उसका डेटा आपके GSTR 2A के अंदर आता है। अभी मैं आपको बेसिक्स बता रहा हूं बस Returns के, ठीक है, और वो भी रेगुलर सप्लायर के लिए। GSTR 1 और 3, 3B और 2A जो होती है ये रेगुलर सप्लायर की बात हो रही है। कंपोजिट वाले के लिए जो सेक्शन 10 वाला होता है उसके लिए आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा, ठीक है, ध्यान से सुनिए अब बातों को। सो GSTR 2A आई, लेकिन 2A में थोड़ा सा डिफरेंस था। GSTR 2 जो थी वहां पर आपको एक्सेप्ट करना पड़ता था, रिजेक्ट करना पड़ता था। 2A में ना ही आपको एक्सेप्ट करना, ना ही आपको क्या करना, रिजेक्ट करना, आपके पास बस शो हो जाएंगे इनवॉइसेस, आपके पास इनवॉइसेस शो हो जाएंगे। इसने जो जो फाइल करे वो आपके 2A में रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, मैं सिंपली बोलूँ रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। तो आपको उसको एक्सेप्ट रिजेक्ट नहीं करना, बस आपको अपना 2A check करना है। मतलब अब वो खाली एक स्टेटमेंट बन चुकी है। GSTR 2A आप फाइल नहीं कर, कभी करी है फाइल किसी ने? अगर आप प्रैक्टिकल काम करते हो तो नहीं करी होगी। और GSTR 2A इसलिए आज की डेट में फाइल होती ही नहीं है, क्योंकि वहां पर कुछ करना ही नहीं होता एक टैक्स पेयर को, बस वो देखना होता है, बस व्यू करना होता है कि कितने इनवॉइसेस आए, कितने इनवॉइसेस नहीं आए, राइट। ये चीज क्लियर हुई।
इसके बाद में एक रिटर्न और आई थी GSTR 2B जो कि बाद में आई है। इसका क्या ऑब्जेक्टिव था? इसका ऑब्जेक्टिव ही कुछ और था, अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, मतलब बाद में डिस्कस करेंगे, अभी 2B को डिस्कस नहीं करेंगे। 2A 2B में क्या डिफरेंस है, 2B क्यों आई, उसको लेटर ऑन डिस्कस करेंगे कि क्यों वो रिटर्न हमारी आई। अभी जो है समझते हैं कि 2A में आ गया हमारा डेटा और फिर 3B नहीं आ पाई, क्योंकि 3 के लिए ज़रूरी क्या था कि GSTR 2 आए। जब GSTR 2 ही नहीं आई तो GSTR 3 आने का भी मतलब नहीं बनता, तो इसीलिए GSTR 3B आई। Now 3B के अंदर अब क्या था, 3B के अंदर आप जो है अपनी Outward Supply डालो और इनवर्ड सप्लाई 2A से देख करके डालो। मतलब अभी कुछ टाइम पहले तक क्या होता था, आपको खुद 3B dial file करनी होती थी, सारा डेटा आपको खुद डालना होता था। लेकिन लेकिन <clears throat> अब लास्ट ईयर 2020 के लास्ट में गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने इस 3B को ऑटोमेटेड बनाया। बीच में गवर्नमेंट लेकर के आई कि हम ये रिटर्न ही खत्म कर देंगे, ये जो रिटर्न मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ इनको खत्म कर देंगे, नई रिटर्न लेके आएंगे ANX1, ANX2 फलाना फलाना। अगर आपने सुना हो, नहीं सुना तो इग्नोर करो क्योंकि गवर्नमेंट उसको लेकर के ही नहीं आई। गवर्नमेंट ने बोला कि ये जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर, अब एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर हमारा क्या बना, ध्यान से सुनिए। GSTR एक रेगुलर टैक्स पेयर के लिए उसको GSTR 1 file करनी है, GSTR 2A में से अपना इनपुट देखना है, GSTR 2A file नहीं करनी, उसमें से इनपुट देखना है, और GSTR 3B जो है उसको वो फाइल करनी है। यानी R1, GSTR 1 को हम प्यार से बोलते हैं R1, R1 और GSTR 3B को बोलते हैं प्यार से 3B। तो जी R1 और 3B आपको फाइल करनी है और 2A आपको चेक करना है, ठीक है। इस तरीके से काम होता था। गवर्नमेंट ने बोला मैं काम करते हैं, इसमें ही अपडेट कर देते हैं। किसके अंदर अपडेट कर देते हैं, GSTR 1 और GSTR 3B के अंदर अपडेट कर देते हैं। देखिए एक हमारी 1 है, ये हमारी 2A है और एक हमारी 3B है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि हम इसमें ही अपडेट कर देते हैं। इसमें क्या अपडेट करेंगे, एक सेकेंड रुको। चलिए, तो अभी क्या गवर्नमेंट ने ऑटोमेटेड स्ट्रक्चर किया गवर्नमेंट, और ये लास्ट ईयर ही किया है और जो आज की डेट में चल रहा है। एक हमारी होती है 1 GS, अभी 1 का मतलब है GSTR 1, एक होती है 2A या फिर 2B। अब ये क्या है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, वो अभी डिस्कस नहीं करेंगे, आप कंफ्यूज हो जाओगे, बाद में बताऊंगा उसको मैं। एक हमारी 3B। तो गवर्नमेंट ने बोला कि अब कुछ ऐसा करते हैं कि जो 2017 में GST आने वाला था 2017 में, उसी टाइप का स्ट्रक्चर अब कन्वर्ट करके कर देते हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, जो GSTR 3B है, जो GSTR 3B है इसको यहां लिखते हैं GSTR 3B। जो आपकी GSTR 3B है ये कैसे प्रिपेयर होगी, गवर्नमेंट ने बोला R1 से डेटा आ जाएगा 3B के अंदर। बोलिए पॉइंट क्लियर हुआ? R1 से डेटा ऑटोमेटिकली आ जाएगा, ऑटोमेटिकली ऑटो पॉपुलेट हो जाएगा आर वन से ये GSTR 1 है, GSTR 1 से डेटा GSTR 3B में ऑटो पॉपुलेटेड होकर के आ जाएगा, ठीक है। और GSTR 3B के अंदर 2B से, अब 2A से नहीं आएगा। सर 2A आपने बताया, 2B तो समझाया ही नहीं। 2B मैं आपको बाद में समझाऊंगा और उसका ऑब्जेक्टिव क्या था वो भी बाद में समझाऊंगा। लेकिन 3B में जो डेटा आता है वो 2A से नहीं आता, वो 2B से आता है। जो ऑटोमेटिक डेटा आता है वो कहां से, 2B से आता है, 3B के अंदर ऑटोमेटिकली आता है। अब मतलब R1 का डेटा भी ऑटोमेटिकली आ गया, 2B का डेटा भी ऑटोमेटिकली आ गया, तो 3B आपकी ऑटोमेटिकली प्रिपेयर हो गई, ठीक है। आपका GST निकल करके आ गया, जो बैलेंस बचा वो बैलेंस आप पे कर दो। तो गवर्नमेंट ने ये स्ट्रक्चर निकाला कि पहले हमको क्या करना होता था, 3B जो है ना उसको मैन्युअली डालना होता था, मतलब R1 में भी हमको आउटवर्ड की डिटेल डालनी होती थी और 3B में भी डालनी होती थी। 3B में उसका टोटल करके डालना होता था कि टोटल इतनी आपकी टैक्सेबल सप्लाई है, इतना उसके ऊपर GST है। सो गवर्नमेंट ने वो टेंशन ही खत्म कर दी। गवर्नमेंट ने बोला कि भाई आप मैन्युअली फिल मत करो, R1 जब आप भर ही रहे हो तो R1 से ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और इनपुट का देखो, यहां से आपका क्या सेल्स की इंफॉर्मेशन आएगी आपके आउटवर्ड टैक्स की। स्टार्टिंग वाली क्लास ध्यान करो, फर्स्ट क्लास, यहां से आपके आउटपुट GST की डिटेल आएगी और 2A से आपकी इनपुट GST की डिटेल आएगी, इनपुट GST की। तो 3B में सिस्टम अपने आप क्या करेगा, आउटपुट में से इनपुट माइनस कर लेगा और जो बैलेंस बचेगा वो आप GST पे कर दो। सिंपल है कंसेप्ट। कंसेप्ट ये था सिंपल सा, ये रेगुलर टैक्स पेयर के लिए था। नाउ मैंने आपको एक स्ट्रक्चर बताया कि स्टार्टिंग में GST कैसे गवर्नमेंट लाई और आज की डेट में जो है वो ये वाला प्रोसेस चलता है। ऑटोमेटिकली 3B आपकी प्रिपेयर होती है, R1 को आपको फाइल करना होता है, R1 में आपको डेटा डालना होता है, 2B भी ऑटोमेटिक है। 2B तो भाई आपके जो सप्लायर है उसने फाइल की होगी तब आपके 2B के अंदर वो आता है। चलिए, ये आपको एक बेसिक सा मैंने ओवरव्यू दिया हमारे Returns का। अब आपको सारी Returns समझाता हूं, GST के अंदर कौन कौन सी Returns हैं उसको जरा समझते हैं, नोट से समझेंगे, आ जाइए। तो Returns इन GST थोड़ा सा थियोरेटिकल है, मतलब वैसे तो प्रैक्टिकल सेशन मैंने आपको बोला था, बट कुछ कुछ थ्योरी भी साथ में चलेगी, ठीक है ना। चलिए, सो ये सारी Returns होती हैं। चलो आपको एक बेसिक सा सबसे पहले मैं देता हूँ। देखिए कौन कौन सी GST के अंदर रिटर्न होती हैं। हमारी GSTR 1 है, 2A है, 2B है, 2 है, 3 है, 3B है, 4, 5, 5A, 6, 7, 8, 9, 9A, 9C, 10 और 11। सर इतनी सारी Returns होती हैं? हाँ इतनी सारी Returns होती हैं। सारे Returns आपको समझाऊंगा और कैसे फाइलिंग होती है वो भी आपको सिखाऊंगा, टेंशन नहीं लेनी है। अब तो प्रैक्टिकल सेशन, अब तो नींद नहीं आ रही ना, अब नींद नहीं आनी चाहिए भाई, अब प्रैक्टिकल सेशन स्टार्ट हो गए। सबसे पहले GSTR 1, GSTR 1 जो कि मैंने आपको बता दिया। वैसे GSTR 1 आपकी Outward Supply की रिटर्न होती है, जो आपने Outward Supply किया। GSTR 1 is return to be furnishing for reporting detail of outward supply. Words को बहुत बारीकी से नोट किया करो। Outward Supply मैंने आपको समझा दिया है, इसके अंदर आपकी टैक्सेबल सप्लाई भी आती है, इसके अंदर आपकी जीरो रेटेड सप्लाई भी आती है, इसके अंदर आपकी निल रेटेड सप्लाई भी आती है, इसके अंदर आपकी इंटर स्टेट सप्लाई भी आती है, इसके अंदर आपकी इंट्रा स्टेट सप्लाई भी आती है। क्लियर है? सारी सप्लाईज, सारी सप्लाईज जो भी, कहने का मतलब कुछ भी आपने सेल किया वो आपको अपनी GSTR 1 में दिखाना होता है। अब यहाँ पर प्रैक्टिकल मैं बताता हूँ क्या गलती करते हैं लोग, और बहुत अच्छे अच्छे लोग ये गलतियाँ करते हैं। उनका क्लाइंट जीरो रेटेड सप्लाई दे रहा है तो उस पर GST तो नहीं लगता, या फिर निल रेटेड सप्लाई ले लो आप, मान लीजिए कोई एग्जाम्प्ट गुड्स है तो उसके लिए एग्जाम सप्लाई ले लो मान लीजिए आप, तो उसके ऊपर GST तो लगेगा नहीं, GST तो पे करना नहीं है। तो वो क्या करते हैं, जो एग्जाम सप्लाई है, जो निल रेटेड सप्लाई है, उसको GST में शो ही नहीं करते, ना ही आर वन में शो करते हैं, ना ही थ्री बी में शो करते हैं। और क्यों, उनसे रीजन पूछो सर आप क्यों नहीं शो करते, क्योंकि वो टैक्सेबल सप्लाई नहीं है। लेकिन उनको ये पता होना चाहिए कि GSTR 1 के अंदर आपको टैक्सेबल सप्लाई नहीं, Outward Supply दिखानी होती है। कहने का मतलब अगर आपने कोई एग्जाम सप्लाई दी है, आपने कोई जीरो रेटेड सप्लाई दी है, कोई निल रेटेड सप्लाई दी है, वो सारी सप्लाईज भी आपको GST के अंदर शो करनी पड़ेंगी, अपने Returns में दिखाना पड़ेगा, आर वन के अंदर भी और थ्री बी के अंदर भी। और जो आपकी एनुअल रिटर्न जाती है उसको तो थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, उसके अंदर भी जितनी आपने निल रेटेड सप्लाई करी, जितनी आपने जीरो रेटेड सप्लाई करी, एग्जाम सप्लाई करी, इवन नॉन GST सप्लाई भी आपको दिखानी होती है। नॉन जिस पे GST नहीं लगता वो भी, क्योंकि यहाँ पर Outward Supply का मतलब जो भी आपके यहाँ से Outward Supply हुई है, भले ही वो एक नॉन GST सप्लाई है, यहाँ पर ये नहीं बोलती है GSTR 1 की GSTR 1 के अंदर आपको खाली टैक्सेबल जिस पे GST लग रहा है वही दिखाना है। सारी की सारी ये छोटी छोटी टर्म्स होती हैं, छोटे छोटे टॉपिक्स होते हैं जो आपको यूट्यूब पर सीखने को नहीं मिलती ये चीज़ें। अगर आप यूट्यूब पर देखने जाओगे कि GSTR 1 filing आपने जाकर के देख ली, भाई हाँ ऐसे फाइल करते हैं, लेकिन वहां को ये नहीं बताएगा कि इतने टाइप्स की सप्लाई होती है और सारी सप्लाईज आर वन में शो करनी होती हैं। ठीक है, ऑफ गुड्स एंड सर्विस, आपको गुड्स और सर्विस की डिटेल देनी होती है। In other words it contain the invoices, और कौन कौन से, देखो इसमें इनवॉइसेस भी आएंगे आपके, डेबिट नोट क्रेडिट नोट भी आएंगे, raises on the sale transaction for a tax period, जो आपने सेल करी वो आपको यहाँ पर शो करना पड़ेगा। ठीक है, GSTR 1 is to be filed by normal taxpayer who is registered under GST including casual taxable person को भी इंक्लूड कर लेंगे तो वो भी यहाँ पर देगा। ठीक है, any amendment to the sale invoice, कोई अमेंडमेंट आपने करी है वो भी इसके अंदर जाएगी। देखो GSTR 1 में क्या क्या जाता है, फिर धीरे धीरे मैं आपका बेस बनाता हूँ, आपका इनवॉइसेस की डिटेल जाएगी, आपके डेबिट नोट क्रेडिट नोट जाएंगे, उसके बाद में आपकी अमेंडमेंट अगर आपने इनवॉइसेस में करी है तो वो अमेंडमेंट, लेकिन करंट मंथ की में नहीं, जो पिछले मंथ की GSTR 1 में आपने अमेंडमेंट करे हैं वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। Even pertaining to previous tax period should be reported in GSTR 1 return by all supplier or sellers. The filing frequency of GSTR 1, GSTR 1 की फाइलिंग फ्रीक्वेंसी क्या होती है। मैंने आपको बताया GSTR 1 पहले जो आया था तो 10 तारीख तक फाइल करना होता था, लेकिन गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन से इस डेट को एक्सटेंड कर दिया है, तो इलेवेंथ ऑफ एवरी मंथ आपको फाइल करना होता है, यानी हर हर महीने की इलेवेंथ को। मतलब अगर मैं बात कर रहा हूँ दिसंबर मंथ में आपने कोई सेल करी है तो दिसंबर मंथ के लिए आपको अपनी GSTR 1 कब तक फाइल करनी है, जनवरी, डेट बोलो, डेट बोलो इलेवेंथ, इलेवेंथ जनवरी जो है वो आपकी ड्यू डेट होती है GSTR 1 file करने की। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, सर हम मान लीजिए इलेवेंथ तक फाइल नहीं करते, इलेवेंथ के बाद फाइल करते हैं, तो उससे क्या होगा? उससे उससे काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। किसके ऊपर? देखिए, अगर आप मान लीजिए इलेवन तक अपनी GSTR 1 file नहीं करते, तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि GSTR 1 से डेटा कहाँ पे जाता है, ये देखो नीचे दिख रहा होगा आपको छोटा सा GSTR 2A में जाता है। तो अगर आप अपनी GSTR 1 file नहीं करोगे तो जिसको आपने माल बेचा है ना, उसके 2A के अंदर वो डेटा नहीं रिफ्लेक्ट हो रहा होगा, और अगर उसके 2A में डेटा नहीं आएगा तो वो इनपुट नहीं ले पाएगा। ये बात हम पढ़ चुके हैं सेक्शन 36(4), ध्यान करो सेक्शन 36(4 में लिखा हुआ था कि उसने अपनी रिटर्न फाइल कर दी और आपने अगर रिटर्न फाइल नहीं करी है तो उसके 2A में नहीं आएगी, तो वो इनपुट नहीं ले पाएगा और वो फिर आपकी जान खाएगा। जिसको माल आपने बेचा है, जो आपका क्लाइंट है, कस्टमर है, वो आपकी जान खाएगा कि आपने अपनी GST की रिटर्न अभी तक क्यों फाइल नहीं करी है, राइट। सो इलेवेंथ जो है वो ड्यू डेट होती है अगर मंथली मंथली बेसिस पर। लेकिन अब आपको समझना पड़ेगा QRMP scheme. वैसे QRMP scheme मैंने डिटेल में समझाई हुई है आगे जाकर के क्या है ये QRMP scheme. देखिए QRMP scheme government ने जो स्मॉल टैक्स पेयर होते हैं, छोटे टैक्स पेयर होते हैं, वो अब उनको बोलो भाई तुम मंथली जो है रिटर्न फाइल करो, तो महीने की 12 GSTR 1 हो गई, 12 GSTR 3 भी हो गई, 24 Returns तो आपकी यही हो गई, 24 Returns पूरे साल की आपकी खाली GST GST की हो गई। बताओ कंप्लाइंस ज़्यादा हुआ ना, तो गवर्नमेंट ने कहा कंप्लाइंस को थोड़ा सा कम करते हैं, जो स्मॉल टैक्स पेयर है हम उनको एक ऑप्शन देते हैं कि आप अपनी GSTR 1 और GSTR 3B भी, हाँ 3B भी और GSTR 1 भी, दोनों रिटर्न आप क्वार्टरली बेसिस पर फाइल कर लो। लेकिन अगर वो अपनी GSTR 1 जो है क्वार्टरली फाइल करेंगे, अब मैंने आपको अभी एक चीज़ समझाई कि भाई अगर मैं 11 तारीख से डिले करूंगा तो दूसरी पार्टी के 2A में नहीं जाएगा ना इनपुट, 2A में नहीं जाएगा तो वो मेरी जान खाएगी। तो उस केस में गवर्नमेंट ने बोला अच्छा ऐसी बात है क्या, तो देखो <clears throat> स्मॉल टैक्स पेयर आप एक काम करो। अब स्मॉल टैक्स पेयर को गवर्नमेंट समझा रही है, स्मॉल टैक्स पेयर जो कि क्वार्टरली GSTR 1 file करेगा, तो गवर्नमेंट ने बोला स्मॉल टैक्स पेयर आप एक काम करो, हम ना एक नई रिटर्न लेकर के आते हैं IFF। IFF ध्यान से सुनिए, इसका फुल फॉर्म क्या होती है, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। ये किसके लिए होती है, QRMP वालों के लिए, खाली ये QRMP वालों के लिए IFF I IFF। तो गवर्नमेंट ने बोला कि भाई आप ना ये IFF file कर दो हर महीने की 13 तारीख तक। देखो वैसे तो अगर मंथली हो GSTR 1 file करते हो तो, तो 11 तारीख है, लेकिन अगर IFF आप फाइल कर दो थर्टींथ तक, तो 13 तक आप फाइल कर दोगे तो दूसरी पार्टी को उसका इनपुट मिल जाएगा।
बात को बहुत ध्यान से समझिए। तो क्वार्टरली वालों को मतलब हर मंथली, देखो दो मंथ आप आईएफएफ फाइल करो, अब पहला मंथ क्वार्टर का पहला मंथ आप आईएफएफ फाइल करो, क्वार्टर के दूसरे मंथ आप आईएफएफ फाइल करो। फर्स्ट मंथ हमने आईएफएफ फाइल करी, दूसरे मंथ हमने आईएफएफ फाइल करी, और जो फिर फाइनल जो पूरा क्वार्टर आया, पूरे क्वार्टर में आप इस पूरे क्वार्टर का क्या करो, GSTR 1 file कर दो पूरे क्वार्टर की। यानी तीसरे महीने में फिर आईएफएफ फाइल मत करो, तीसरे महीने में आप GSTR 1 file कर दो, GSTR 1 file कर दो पूरे क्वार्टर की, पूरे क्वार्टर की GSTR 1 file कर दो। तो इसलिए गवर्नमेंट एक कंसेप्ट लेकर के आई आईएफएफ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है कि आ, ये मैंने आपको इलेवेंथ वाला समझा दिया कि इलेवेंथ ऑफ एवरी मंथ किसके लिए होती है, who has not opted, who has not opted for QRMP scheme। अब QRMP scheme मैंने आपको बताया था स्मॉल टैक्स पेयर के लिए होती है। स्मॉल टैक्स पेयर से मेरा क्या मतलब था, स्मॉल टैक्स पेयर आप तब हैं जब आपकी turnover up to five crore rupees है, ठीक है। तो मोर देन फाइव करोड़ रुपीज़ अगर आपकी टर्नओवर है तो आप QRMP scheme opt नहीं कर सकते, तब आपको मंथली में जाकर के और मंथली में कितनी अपनी इलेवन तक जो है GSTR 1 file करनी है। लेकिन वहीं पर अगर आप QRMP scheme को ऑप्ट करते हैं, आप QRMP में जाते हैं, QRMP को ऑप्ट करते हैं तो GSTR 1 quarterly file करो, लेकिन IFF आप फाइल कर सकते हो कब तक, thirteenth of following month, thirteenth of following month तक आप फाइल कर सकते हो। मैंने वर्डिंग्स ना बहुत ही ध्यान से बोली है आपको, फाइल कर सकते हो मतलब सर मैंडेटरी नहीं होती क्या आईएफएफ? बातों को बहुत ही बारीकी से सुनना। सर क्या आईएफएफ मैंडेटरी नहीं होती? आईएफएफ मैंडेटरी नहीं होती है, बिल्कुल नोट कर लो। आईएफएफ जो होती है, ये यहाँ पे उन्होंने लिखा नहीं है, ये बेसिकली हमारी आईएफएफ रिटर्न होती है और ये ऑप्शनल होती है। क्या होती है? ये ऑप्शनल होती है, मतलब मैंडेटरी नेचर नहीं है। लेकिन जो आपकी GSTR 1 है, जो पॉइंट वन में हमने पढ़ी, भाई GSTR 1 एक मैंडेटरी रिटर्न है, वो आपको भरनी ही भरनी पड़ेगी, राइट? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स ध्यान रखना, आईएफएफ एक ऑप्शनल रिटर्न है, आईएफएफ मैंडेटरी रिटर्न नहीं है। लेकिन और ऑप्शनल गवर्नमेंट ने क्यों बनाई? गवर्नमेंट ने इसलिए ऑप्शनल बनाई कि भाई छोटे टैक्स पेयर है ना, हो सकता है अब उनका कस्टमर दिक्कत करे। अब कस्टमर क्या बोलेगा कि भाई उसको इनपुट नहीं मिल रहा तो उससे कोई माल ही नहीं खरीदेगा, तो ये तो छोटे टैक्स पेयर के लिए मतलब ये तो डिसएडवांटेज हो गया। गवर्नमेंट ने QRMP बनाया तो था उनको एडवांटेज देने के लिए, लेकिन भैया लोग उनसे माल ही नहीं खरीदेंगे क्योंकि वो इनपुट ही नहीं दे पाएंगे हर महीने। इसलिए गवर्नमेंट ने बोला कि भाई आप इनपुट ट्रांसफर करने के लिए आईएफएफ का यूज़ कर सकते हो। आप दो स्टार्टिंग के दो महीने जो है, है वहाँ पर आईएफएफ फाइल कर दो, वो भी ऑप्शनल है। देखो अगर आपका कोई क्लाइंट या कोई कस्टमर ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती कर रहा है तो फाइल करो, अगर कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं कर रहा तो आप आईएफएफ नहीं भी फाइल करोगे तो कोई उसके ऊपर लेट फीस नहीं है, उसके ऊपर कोई लेट फीस या पेनल्टी नहीं लगेगी, ऑप्शनल है आपके लिए, ठीक है। अभी पोर्टल पे चल करके आपको दिखाऊंगा कि मैं, चलो मैं दिखाई देता हूं आपको। हम जब GSTR 1 की बात हो रही है तो पोर्टल पे चल के देख ही लेते हैं भाई, सिस्टम इसीलिए तो रखा हुआ है कि तुरंत सारी चीज़ें हमारे सामने हो। पहले आपको दिखाता हूँ एक रेगुलर टैक्स पेयर, तो रेगुलर टैक्स पेयर पहले देखते हैं।
four nine five nine double zero. ये GST का पोर्टल है। GST की जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है वो होती है services dot G S T dot G O V dot in, ठीक है। यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे तो ये हमारा पोर्टल इस तरीके से ओपन होता है। Now portal open होने के बाद आप रिटर्न डैशबोर्ड में जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको एक GSTR 1 दिखाता हूँ। मान लीजिए अगस्त मंथ की देखते हैं। देखिए अब ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है ऊपर मैं इसकी प्रोफाइल में जा करके पहले आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर ये ओपन हो चुकी है profile, proprietorship regular tax payer है, एक्टिव है। और डैशबोर्ड पे आइए, एक सेकेंड, ये हमारा डैशबोर्ड ओपन हो गया। इसके बाद फाइल रिटर्न पे आप आइए। अब यहाँ पे देखिए क्वार्टरली आ रहा है। क्वार्टरली क्यों आ रहा होगा बताइए आप मेरे को आंसर दीजिए। अभी अभी मैंने आपको क्या समझाया कि GST के अंदर छोटे टैक्स पेयर के लिए एक ऑप्शन होता है कि वो क्यूआरएमपी ऑप्ट कर सकते हैं। तो इस क्लाइंट ने क्यूआरएमपी ऑप्ट किया हुआ है, इसीलिए यहाँ पर देखो क्वार्टर लिखा हुआ आ रहा है, मंथ नहीं आ रहा, क्वार्टर लिखा हुआ आ रहा है, क्वार्टर वन, क्वार्टर टू। तो मैं क्वार्टर टू का आपको मान लीजिए अगस्त मंथ में दिखाता हूँ। तो अगर ये क्लाइंट चाहता है कि भाई अगस्त मंथ के मैंने सेल करी है उसको मैं दिखाऊं, वैसे तो इस, इसके लिए मैंडेटरी कब है, देखिए मैं आपको अप्रैल मई जून पहला क्वार्टर, जुलाई अगस्त सितंबर, इसके लिए मैंडेटरी है। सितंबर मंथ में इसको GSTR 1 file करनी होगी, सितंबर मंथ में GSTR 1 आ जाएगी। देखो जैसे ही इस क्वार्टरली वाले क्लाइंट का, क्वार्टरली वाला क्लाइंट है ना, इसके लिए जब मैं सितंबर मंथ जा रहा हूं तब मुझे GSTR 1 file करनी है क्वार्टरली बेसिस पर, और ये मैंडेटरी है, ये तो फाइल करनी ही करनी है। ये फाइल नहीं करोगे तो as per GST act, as per GST law आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जा सकती है, ठीक है। लेकिन अगस्त मंथ में जाऊं, अगर मैं अगस्त मंथ में जाऊं, अगस्त मंथ में मैंने सर्च किया तो यहां पर अगस्त मंथ में GSTR 1 नहीं आएगी, क्योंकि दूसरा क्वार्टर कब खत्म होगा, दूसरा क्वार्टर आपको जुड़ो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त और सितंबर में कंप्लीट होगा ना। तो अगस्त तो हमारा भाई सेकंड मंथ हुआ, क्वार्टर का सेकंड मंथ हुआ ना अगस्त। तो अगस्त मंथ में ये देखिए, अब अगस्त मंथ में आप क्या फाइल कर सकते हो, आप IFF file कर सकते हो, मतलब आपके पास ऑप्शन है कि आप IFF file कर सकते हैं। देखिए यहां पर क्लियरली लिखा हुआ है ऑप्शनल, ऑप्शनल, लेकिन कब तक कर सकते हो, थर्टींथ सितंबर तक आप कर सकते हो। अगर सर थर्टीन सितंबर तक IFF file नहीं करते तो ये फिर एक्सपायर हो जाएगी विंडो। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूं, मान लीजिए जुलाई का आपको दिखाता हूं, तो जुलाई का यहां पर देखिए इसकी तेरह अगस्त थी, ये डेट ओवर हो चुकी है। तो जैसे ही मैं इसके अंदर जाऊंगा मैं कोई भी डेटा यहाँ पर ऐड नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि इसकी डेट जो है वो देखिए ऐड डेट, ऐड डिटेल पे कुछ भी नहीं आ रहा है। वो क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि इसकी डेट ओवर हो चुकी है। कंसेप्ट क्लियर हो गया। थर्टीन तक आप जो है फाइल कर सकते हो। थर्टीन तक देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ था, हमने जो अभी अभी पढ़ा है कि thirteenth of the month following every quarter मतलब ये बात कर रहा है कि GSTR 1 की बात कर रहा है। तो GSTR 1 जो है, GSTR 1 की डेट भी क्वार्टरली वाले में थर्टीन्थ हो जाती है। फिर ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप क्वार्टरली फाइल कर रहे हैं ना तो आपके लिए GSTR 1 की डेट थर्टीन्थ हो जाती है। अगर आप मंथली फाइल कर रहे हैं तो आपके लिए इलेवंथ है, लेकिन क्वार्टरली वाले में थर्टीन्थ ऑफ फॉलोइंग क्वार्टर, यानी सितंबर, अगर सितंबर में दूसरा क्वार्टर खत्म हुआ तो क्वार्टरली वाला पर्सन के लिए बताओ कब फाइल करेगा, अक्टूबर थर्टीन्थ अक्टूबर तक फाइल करनी होगी ना। ये देखो क्वार्टरली वाले में मैं आपको दिखाता हूँ, ये पर्सन क्वार्टरली है, सितंबर मंथ में आप सर्च मारो, सितंबर मंथ की ड्यू डेट क्या आ गई, थर्टीन्थ अक्टूबर। ये आपको मैं एक्चुअल दिखा रहा हूँ क्लाइंट का, तो ये थर्टीन्थ अक्टूबर आ गई सितंबर के लिए। लेकिन वहीं पर मैं एक रेगुलर टैक्स पेयर का दिखा देता हूँ आपको। चलिए इसका लॉग आउट करता हूँ। ये तो क्वार्टरली वाला था जिसने Q R M P scheme में ऑप्ट किया था। एक टैक्स पेयर आपको दिखाता हूँ जिसने Q R M P scheme opt नहीं करी है, ये ले लेते हैं। तो ये हमारा लॉगिन हो गया। देखिए मंथली आपको दिख ही रहा होगा, सारे हर महीने की रिटर्न फाइल हो रही है। आजकल पोर्टल पे लॉगिन करके ना आपको रिटर्न कैलेंडर दिख जाता है स्टार्टिंग में, तो ये बहुत अच्छी चीज़ होती है, आपको पता चल जाता है कौन कौन से मंथ की रिटर्न जो है आपने फाइल कर दी है। अभी अगस्त मंथ की पेंडिंग है। तो यहाँ पर मेरे को आंसर दीजिए आप, मैं अगस्त मंथ या सितंबर मंथ में देखूंगा तो मुझे ड्यू डेट क्या मिलेगी। यहाँ पर, यहाँ पर ड्यू डेट मिलेगी अगले महीने की 11 तारीख। तो अगस्त मंथ की ड्यू डेट यहाँ पर क्या होनी चाहिए, मुझे आंसर दीजिए जल्दी से, इलेवेंथ सितंबर 2021। ठीक है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे देखो बीच में क्वार्टर गायब हो गया। क्वार्टर क्यों गायब हो गया? क्योंकि ये पर्सन क्वार्टरली नहीं है, ये पर्सन मंथली अपनी रिटर्न फाइल करता है। तो अगस्त मंथ का मैं आपको सितंबर का ही दिखाता हूँ। सितंबर में आप सर्च मारेंगे तो सितंबर मंथ की ड्यू ड्यू डेट क्या होगी, इलेवेंथ अक्टूबर होगी। इसी तरीके से अगस्त मंथ की ड्यू डेट क्या होगी, अगस्त मंथ की तो अभी मैंने बताई आपको इलेवेंथ सितंबर, यानी अगले महीने की 11 तारीख। सो अगस्त मंथ के लिए इलेवेंथ ऑफ सितंबर। तो ये रेगुलर जो मंथली है, देखो लिखा भी हुआ है मंथली फ्रीक्वेंसी है। तो मंथली वालों के लिए क्या होती है इलेवेंथ और क्वार्टरली वालों के लिए थर्टींथ। ये तो बात हुई GSTR 1 की। अब आ जाइए अगली return GSTR 2A। GSTR 2A क्या होती है? GSTR 2A basically auto populated statement होती है जो कि जनरेटेड होती है GST के पोर्टल पे। मैं आपको इसी क्लाइंट की दिखा देता हूँ। ये GSTR 2A में हम गए, हम बी टू बी इनवॉइसेस के अंदर गए। नाउ ये देखिए फ्लिपकार्ट ने जो है, फ्लिपकार्ट से इन्होंने कुछ परचेज़ की होगी तो वो यहाँ पर डिटेल आ रही है कि फ्लिपकार्ट का इनवॉइस यहाँ पर पूरा का पूरा आ रहा है। तो जो भी इन्होंने परचेज़ करी होगी इस क्लाइंट ने, वो आपका कहाँ पर आ जाता है, टू ए के अंदर। और यहाँ पर खाली मैं व्यू कर सकता हूँ, देखो आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, एक सेकेंड रुको।
ये देखिए आपको दिख रहा होगा, note you can only view details of inward supply in GSTR 2A। मतलब आप इसको एडिट नहीं कर सकते। आपके यहाँ पर मेरे बी टू बी में आ रहा है कोई इनवॉइस, अब मैं चाहूँ इसकी अमाउंट देखिए मैं दिखाता हूँ आपको 9092.41। अब मैं चाहता हूँ कि इसको ये अमाउंट गलत है, मैं इसको बढ़ाऊँ कम करूँ, तो क्या मैं कर पाऊँगा? आंसर is no, नहीं कर पाऊँगा। मैं खाली व्यू कर सकता हूँ इसको और इसके बेसिस पर अपना आईटीसी क्लेम कर सकता हूँ। तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है GSTR 2A is a view only dynamic GST return। अब यहाँ पर एक वर्ड आया dynamic. What is the meaning of dynamic? Dynamic का मतलब क्या होता है? आजकल वैसे हर किसी को डायनेमिक होना चाहिए, आपको भी डायनेमिक होना चाहिए, मुझे भी डायनेमिक। डायनेमिक का मतलब क्या होता है कि परिस्थिति के अनुसार जो अपने आप को बदल ले। वैसे <laughs> उसको गिरगिट बोलते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, गिरगिट वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी आपको चेंज, यहाँ पर चेंज मतलब पॉजिटिव चेंज आपको लाना चाहिए। टाइम के साथ साथ जो चीज़ें बदलती हैं, आजकल टेक्नोलॉजी में इतना चेंज आ गया। एक टाइम पे जब हम क्लास लिया करते थे ऑनलाइन क्लासेस का नाम और निशान नहीं था, और आज आप पूरा GST सीख रहे हैं, पूरा इनकम टैक्स सीख रहे हैं अपने मोबाइल पर, अपने लैपटॉप पर, अपने कंप्यूटर पर। तो अगर आपने अपने आप को डेवलप नहीं किया, अब वहीं पर कोई पर्सन है जो बोलता है भाई मुझको तो फेस टू फेस ही पढ़ना है, मेरे को समझ ही नहीं आती वीडियो क्लास, वो बोलता है मुझे तो फेस टू फेस ही पढ़ना है। और फेस टू फेस आजकल ऐसा ही है, कोई पढ़ाना नहीं चाहता, कोई पढ़ाता है तो उसमें क्वालिटी वो सारी चीज़ें कवर नहीं करता, करके बैठ जाएगा। तो अगर वो अपडेट नहीं है तो कहीं ना कहीं वो पीछे रह जाएगा। इसीलिए टाइम के साथ हमको भी अपडेट होना पड़ता है और आपको भी अपडेट होना पड़ता है। जब से कोविड आया, कोरोना आया, तब से फेस टू फेस क्लासेस बिल्कुल बंद कर दी हमने, और आज अब तक अब मतलब कोई प्लान ही नहीं है हमारा फेस टू फेस क्लासेस लेने का। रीज़न क्या है कि भाई उसमें एक तो हमारी कॉस्ट ज़्यादा आती है पूरी क्लासेस को ऑर्गेनाइज कराने में, और उसके बाद फिर एफिशिएंसी नहीं आ पाती ना, एफिशिएंसी नहीं आ पाती है वो वाली। और यहाँ पर पूरा मैं डिटेल में चीज़ आपको समझा सकता हूँ, आपके डाउट जो है वो आप मेरे से पूछ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि डाउट नहीं पूछ सकते। आप मैं क्यू एन ए में पूछो, आप मुझे व्हाट्सअप करो, क्या मैं रिप्लाई नहीं देता? हंड्रेड परसेंट डाउट्स का रिप्लाई देता हूँ मैं, मतलब ये मेरी गारंटी है। मुझे नहीं पता कौन सा टीचर क्या कर रहा है, लेकिन आप मेरा कोर्स, आपने अगर हमारा कोर्स लिया है, आपको हर डाउट का रिप्लाई मिलेगा, जो मैंने पढ़ाया है वो भी और जो नहीं पढ़ाया, अगर वो टैक्सेशन से रिलेटेड है, नहीं कवर किया मैंने, आप पूछोगे आपको ज़रूर रिप्लाई मिलेगा और ज़रूर उसका आंसर मिलेगा, ठीक है। तो डायनेमिक GST और 2A जो है वो भी एक डायनेमिक रिटर्न है। कहने का मतलब क्या, आज डेट बताता हूँ आपको क्या, आप देखो वैसे डेट बताते नहीं है काफ़ी टीचर्स, मैं आपको बता देता हूँ। आज सिक्स सेप्टेम्बर है जब मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सिक्स सेप्टेम्बर 2021। आज के डेट में मैं टू ए में गया, मैंने बी टू बी इनवॉइसेस में देखा फ्लिपकार्ट का एक इनवॉइस आ रहा है, फ्लिपकार्ट का एक इनवॉइस आ रहा है, लेकिन मैंने इस क्लाइंट को फ़ोन किया। अब ये मेरा एक्चुअल क्लाइंट है, यहाँ पे कोई भी डमी डेटा नहीं है, मेरा क्लाइंट है आकाश बाबू इसका नाम है।
मैंने इसको कॉल किया, मैंने कहा आकाश बाबू जी आपके GSTR 2A के अंदर एक इनवॉइस आ रहा है फ्लिपकार्ट का और उसकी वैल्यू जो भी है नाइन थाउजेंड के आसपास थी। मैंने कहा वो वैल्यू आ रही है। मैंने कहा आपने कोई और परचेज तो नहीं करी? तो आकाश बाबू जी मेरे से बोलते हैं कि सर मैंने तो एक परचेज अमेजोन से भी करी है, मैंने तो अमेजोन से भी करी है, मैंने तो एबीसी लिमिटेड से भी एक परचेज करी है, मेरे तो दो बिल अभी और है। तो मैंने कहा आपके टू ए में तो अभी नहीं आ रहा। तो मैंने बोला कि एक काम करते हैं, अभी आपकी ड्यू डेट पेंडिंग है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। थ्री बी की ड्यू डेट क्या होती है मुझे आंसर दो। ये अगस्त मंथ की बात हो रही है, देखो सारी अगस्त, अगस्त 2021, ठीक। हो सकता है आप लेक्चर अब बाद में देख रहे हो, लेकिन कंसेप्ट सेम ही होगा। तो अगस्त मंथ की 2021 की ड्यू डेट होती है थ्री बी की ट्वेंटी ऑफ सितंबर। तो मैंने कहा 20 सितंबर है, आज डेट क्या है 6 सितंबर, वेट कर लेते हैं, जब आ जाएंगे सारे इनवॉइसेस 20 तारीख तक, आप तब तक ना उनको कॉल करके बोल दो कि वो अपनी रिटर्न फाइल कर दें टाइमली GSTR 1, जिससे कि वो आपके टू ए में आ जाए, और जब टू ए में आ जाएगा तब आप क्लेम कर लेना। कहने का मतलब अगर मान लीजिए कल 7 तारीख है, 7 तारीख है, तो कल 7 तारीख है और अमेजोन वालों ने 7 तारीख को रिटर्न फाइल कर दी, 7 तारीख को रिटर्न फाइल कर दी, तो मैं गया 7 तारीख को, जब मैं यहाँ बी टू बी इनवॉइसेस देखूंगा तो यहाँ पर एक और इनवॉइस आ रहा होगा, वो किसका होगा, अमेजोन का होगा। और मान लीजिए जो तीसरा पर्सन था जिससे परचेज की थी उन्होंने 8 तारीख को फाइल की, तो 8 तारीख को जब मैं ओपन करूंगा तो मेरा यहाँ पर एक और इनवॉइस आ रहा होगा, और वो आ रहा होगा किसका, वो जो तीसरा पर्सन है उसका, तीसरा पर्सन है उसका यहाँ पर डेटा आ रहा होगा। तो डेटा यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाता है और उस डेटा में आपको क्या क्या पता चलेगा। अब देखो ये रिटर्न फ्लिपकार्ट वालों ने क्या रिटर्न फाइल कर दी है, क्या GSTR 1 file हो गई है? ये जो डेटा फ्लिपकार्ट का आ रहा है, क्या फ्लिपकार्ट ने अपनी GSTR 1 file कर दी है? Answer is no. क्यों सर नो क्यों? ये देखो अब थोड़ा सा टू ए को समझते हैं, जरा डीपली समझते हैं। सबसे पहले क्या है, सप्लायर आ, सप्लायर का GSTN आ गया, तो भैया ये उसका GSTN है फ्लिपकार्ट वालों का, ये सप्लायर का नेम आ गया Flipkart India private limited, right. उसके बाद आता है GSTR 1 IFF का फाइलिंग स्टेटस, क्या लिखा हुआ है, एन। एन का मतलब क्या है, नो, मतलब अभी फाइल नहीं करी है फ्लिपकार्ट वालों ने। इसका मतलब भले ही मेरे सॉरी टू ए में डेटा आ गया हो, लेकिन क्या मैं इसके लिए एलिजिबल हूं? Answer is no. Sir eligible क्यों नहीं हो? ध्यान करो सेक्शन 16, सेक्शन 16 ध्यान करो। अब अब लॉ, अब लॉ आपको ध्यान में रहना चाहिए भाई, लॉ भूल गए हो तो बहुत गलत बात है, लॉ बिल्कुल नहीं भूलना। सेक्शन 16 का सब सेक्शन 2 में कंडीशन पढ़ रहे थे, उसके अंदर क्लॉज डबल ए पढ़ा था। ये क्लॉज फाइनेंस एक्ट 2021 से आया था, ध्यान आ गई बात, फाइनेंस एक्ट 2021 से आया था कि भैया जो आप क्लेम कर रहे हो उसने अपनी फर्निश कर दी है GSTR 1, फर्निश का मतलब फाइल कर दी है। तो इसने क्या फाइल करी है? नहीं, इसने खाली सेव। तो सर हमारे में आ कैसे रहा है? देखो क्या होता है ना, मैंने आपको वैसे पहले भी बताया हुआ है, जब दूसरी पार्टी अपनी आर वन सेव कर देती है, वो डेटा डाल करके खाली सेव करेगी, फाइल नहीं किया, सेव कर देती है, तो सेव करने पर भी यहाँ पर डेटा आ जाता है। लेकिन यहाँ पर अभी नो है, तो अभी हम मेरा ये क्लाइंट जो है वो एलिजिबल नहीं हुआ। जब ये येस हो जाएगा तब मेरा क्लाइंट इस इनवॉइस को क्लेम करने के लिए एलिजिबल भी हो जाता है। बात क्लियर हो गई। इसी तरीके से देखो GSTR 1 कौन से उसने अगस्त मंथ के पीरियड में दिखाई है और यहाँ पर उसका फाइलिंग स्टेटस नो है। कल को क्या ये सर अपने आप चेंज हो जाता है? हाँ, अपने आप चेंज हो जाता है। अगर उन्होंने कल फाइल कर दी ना फ्लिपकार्ट ने, तो ये अपने आप येस हो जाएगा। और इसी तरीके से यहाँ नीचे अमेजोन का डेटा भी ऑटोमेटिकली आ जाएगा और जो थर्ड पार्टी है जिससे परचेज किया था उसका डेटा भी ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इसीलिए, इसीलिए तो GSTR 2A को एक डायनेमिक रिटर्न बोला जाता है। डायनेमिक का मतलब क्या होता है? जो वक्त के अनुसार अपने आप को बदल लेता है। तो हमारी GSTR 2A भी एक ऐसी रिटर्न है जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है। आज मैंने देखा तो मेरे पास फ्लिपकार्ट का डेटा आ रहा है, वो भी उसने अपनी रिटर्न अभी फाइल नहीं की है, लेकिन वहीं पर अगर मैं इसको कल देखूं तो यहाँ पर हो सकता है येस आ जाए, क्योंकि फ्लिपकार्ट अपनी रिटर्न फाइल कर दे, तो ये ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती है। इसीलिए इसको एक डायनेमिक रिटर्न बोला जाता है। GSTR 2A समझ में आई आपको? और ये मैं देखो कर तो कुछ नहीं सकता, यहाँ रिटर्न में मैं कोई चेंज नहीं कर सकता, मैं बस अपने सप्लायर को बोल सकता हूँ कॉल करके कि भाई फ्लिपकार्ट वालों अपनी रिटर्न आप फाइल भी कर दो, सेव तो कर दी, फाइल भी कर दो, ठीक है। चलिए और समझते हैं GSTR 2A को। So it contain the detail of all inward supply of goods और service that is purchase made from GST registered supply during a tax period. जितनी आपने परचेज करी है रजिस्टर्ड सप्लाई, ऑब्वियसली अब किसी बी टू, अगर आपने किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन से परचेज करा है तो अनरजिस्टर्ड पर्सन तो अपनी आर वन फाइल नहीं करेगा, तो वहां पर जो वो डेटा नहीं आएगा, जो रजिस्टर्ड पर्सन से आपने परचेज करी है वो खाली आपके टू ए में आती है। The data is auto populated. Auto populated मतलब हमको नहीं डालना होता। अब ये फ्लिपकार्ट का इनवॉइस क्या मैंने ऐड किया है अपने क्लाइंट का? नहीं, ये ऑटोमेटिकली आया है, ये बाय डिफॉल्ट आया है, ठीक है, on the date of filed by the corresponding supplier. अब यहाँ पर वर्ड लिखा है फाइल्ड, लेकिन अभी अभी हम देख, क्या ये वर्ड करेक्ट है? क्या ये वर्ड करेक्ट है? देखो फाइल्ड नहीं, उसने फाइल नहीं भी करी है, उसने फाइल नहीं भी करी, उसने खाली सेव भी कर दी है, उसने खाली सेव भी कर दिया, तब भी वो मेरे GSTR 2A में आता है। तो ये फाइल्ड वर्ड करेक्ट नहीं है, वहां पर सेव भी आ सकता है by the corresponding supplier in GSTR 1. Further, data file in the invoice IFF by the QRMP taxpayer also get auto filled. इसी तरीके से आईएफएफ भी मैंने बता दिया था कि मान लीजिए अगर मंथली उन्होंने आईएफएफ फाइल करी है तो वो भी आपके टू ए में आ जाएगा। Since GSTR 2A is a read only return, आपको बता दिया खाली व्यू ओनली कर सकते हो आप, आप इसमें कुछ भी एडिट नहीं कर सकते, कुछ नहीं करना। No action can be taken in it, however it is referred by the buyer to claim an accurate input tax credit for every financial year. मतलब आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए देखना पड़ता है GSTR 2A, क्योंकि भैया कंडीशन डाल दी ना, कहां पर section 16 subsection 2 clause double A में लिख दिया कि जब उस उसने अपनी रिटर्न, जब आपके सप्लायर ने अपनी रिटर्न फर्निश करी तभी तो आप एलिजिबल होगे। एक इंपॉर्टेंट कंडीशन बना दी across multiple tax period. In case any invoice is missing, the buyer can communicate with the seller to upload it GSTR 1 on a timely basis. ठीक है। It was very frequently for claiming ITC for every tax period until August 2020. Thereafter, the buyer must mostly refer GSTR 2B static return to claim the input tax credit. मतलब सर अगस्त 2020 के बाद GSTR 2B refer करेंगे, ऐसा क्या है GSTR 2B में? भाई अगस्त 2020 के अंदर ही हमारी GSTR 2B जो है वो आई थी। Now GSTR 2B क्या होता है उसको जरा आपको एक बार समझा देता हूँ। नीचे है हमारी GSTR 2B, आइए यहाँ पर बैक करते हैं। अभी GSTR 2B generate ही नहीं हुई होगी हमारे पोर्टल के ऊपर, अगर मैं आपको दिखाऊं क्यों नहीं हुई होगी, क्योंकि GSTR 2B generate होती है हर महीने की फोर्टीन्थ को। सर फोर्टीन्थ को क्यों जनरेट होती है, उससे पहले ये समझो GSTR 2B होता क्या है। GSTR 2A समझ में आ गया। GSTR 2A एक डायनेमिक रिटर्न होती है और जैसे ही आपका सप्लायर कोई रिटर्न फर्निश करता है, फाइल करता है, सेव करता है, तो वो आपके GSTR 2A के अंदर ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाती है। आपको GSTR 2A में से देख करके अपना इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करना होता है। लेकिन वहीं पर उसके बाद एक और रिटर्न आती है GSTR 2B। Now sir ये GSTR 2B क्या है, क्यों आई, वो समझिए बहुत ध्यान से। GSTR 2B is again is a view only static GST return. ये भी व्यू कर सकते हो, GSTR 2B आप खाली देख सकते हो, एडिट नहीं कर सकते हो। 2A को भी आप देख सकते हो, इन दोनों को खाली देखा जा सकता है, इन दोनों को खाली महसूस किया जा सकता है, इन दोनों को एडिट नहीं किया जा सकता, चेंज नहीं किया जा सकता। ये रिटर्न्स समय की तरह है, समय जिसको केवल हम आगे बढ़ता हुआ देख सकते हैं, पीछे इनको चेंज नहीं किया जा सकता। समय चेंज कर सकते हो, टाइम चेंज हो सकता है, टाइम चेंज नहीं हो सकता। टाइम अपनी गति से चलता है, हमको टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होना पड़ता है। तो ये GSTR 2A 2B जो है ये भी भाई क्या होती हैं, ये हमारी व्यू ओनली Returns होती हैं, इनको आप एडिट नहीं कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ऊपर पढ़ के आए थे टू ए जो है वो हमारी क्या होती है, वो एक डायनेमिक रिटर्न होती है। डायनेमिक रिटर्न मतलब आज कुछ और है, दिन ब दिन अपना रंग बदलती रहती है। GSTR 2A जो है वो रिटर्न नहीं हो गई, वो तो कोई बेवफा आशिक सा हो गया जो कि रंग बदलता रहता है। लेकिन टू बी ऐसा नहीं है, टू बी जो है वो अपनी बात का पक्का है। बात का पक्का है मतलब वो एक स्टैटिक रिटर्न है, वो चेंज नहीं होता, चेंज नहीं होता, स्टैटिक रिटर्न हो जाती है वो।
सर स्टैटिक रिटर्न कैसे होती है वो? देखो GSTR 2B जो होती है उसके अंदर एक स्पेसिफिक पीरियड का डेटा आ जाता है। कौन से पीरियड का डेटा आता है sir? Thirteenth of the month से लेकर के, थर्टींथ ऑफ द मंथ से लेकर के नहीं, fourteenth of the current month, fourteenth of the current month से लेकर के, फोर्टीन्थ ऑफ करंट मंथ से लेकर के thirteenth of next month, thirteenth of next month. ये क्या बात हुई सर, ये क्या बात हुई? मैं आपको थोड़ा एग्जांपल से समझाता हूँ तो आपको चीज़ अच्छे से क्लियर होगी। अगर मैं अगस्त मंथ की बात करूं तो अगस्त मंथ की GSTR 2B की बात कर रहा हूं मैं। अगस्त, अब कोई सा भी अगस्त ले लो, आप 2021 ले लो, 22 ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगस्त मंथ की जो आपकी 2B होगी उसके अंदर कहां से कहां तक का डेटा होगा? फोर्टीन्थ अगस्त से लेकर के थर्टीन्थ सितंबर, थर्टीन्थ सितंबर तक इस पीरियड का डेटा होगा। और ये रिटर्न कब जन, इसके अंदर डेटा क्या होता है सर? डेटा तो परचेज का ही होता है। देखो 2B है ना, जैसे 2A के अंदर परचेज का डेटा होता है वैसे ही 2B के अंदर परचेज का डेटा होता है, ठीक है। तो थर्टीन सितंबर तक का डेटा आकर के 14 तारीख को ये हमारी फ्रीज हो जाती है। 14 सितंबर को फ्रीज बोल लो या जनरेट हो जाती है, 14 सितंबर को जनरेट। सर 14 से पहले क्यों नहीं होती? देखो अगस्त मंथ की GSTR 2B, अगस्त मंथ की GSTR 2B 14 सितंबर को ही जनरेट होगी और उस 14 सितंबर को जो जनरेट हुई है आपकी 2B, उसके अंदर डेटा कौन से पीरियड का होगा? इस पीरियड का डेटा होगा। मतलब 14 अगस्त से लेकर 13 सितंबर तक जो आपके सप्लायर ने रिटर्न फाइल करी, बात को बहुत ध्यान से सुनो, 14 अगस्त से लेकर के 13 सितंबर तक जो आपके सप्लायर ने रिटर्न फाइल करी वो आपके GSTR 2B के अंदर आएंगी अगस्त मंथ में, और उसी को आप जो है वो वहां से, मैंने आपको बताया था ना 2B से डेटा ऑटोमेटिकली कहां चला जाता है, 3B में ऑटोमेटिकली वो डेटा चला जाता है। बात क्लियर हो गई? बात क्लियर हुई सर? अब अभी डिफरेंस बताओ ना आप, डिफरेंस क्या हुआ, ये 2A से 2B अलग कैसे हुई? देखो 2A में दिक्कत क्या थी ना, 2A हमारा, 2A जो है वो डायनेमिक रिटर्न है, वो 13 तारीख को कुछ और दिखाएगा, मैं 14 सितंबर को देखूंगा तो वो चेंज हो जाता है, 15 सितंबर को देखूंगा तो वो चेंज हो जाएगा, 16 को चेंज हो जाएगा, 17 को चेंज, 18 को कुछ और, 19 को कुछ और, वो तो दिन ब दिन अपना रंग बदलता है। लेकिन एक बार हमारी 2B generate हो गई 14 सितंबर को, तो अगस्त 2000, जो जिस ईयर की ये बात है, अगस्त मंथ की 2B दोबारा से चेंज नहीं हो सकती, वो फ्रीज हो गई, वो फिक्स हो गई। इसीलिए इसको बोला जाता है ये एक स्टैटिक gst return होती है, स्टैटिक gst return होती है। अब क्यों गवर्नमेंट इसको लेकर के आई सर, जब 2A के अंदर भी इनपुट आ रहा है? आप मेरी बात समझो, 2A के अंदर भी इनपुट आ रहा है, वहां पर भी परचेज की डिटेल आ रही है, 2B के अंदर भी इनपुट आ रहा है, वहां पर भी परचेज की डिटेल आ रही है। तो भैया गवर्नमेंट को ऐसा क्या सूझा, क्यों गवर्नमेंट ये 2B लेकर के आई? तो लाने का जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि भाई 3B के अंदर हमको एक फिक्स अमाउंट चाहिए ना, अगर आप बोल रहे हो कि थ्री बी को ऑटोमेटिक बनाना था गवर्नमेंट को, थ्री बी को ऑटोमेटिक कैसे बनता भैया? GSTR 1 से सेल की डिटेल आती और GSTR 2A या टू बी से, टू ए से अगर वो लेते तो टू ए में क्या दिक्कत आती भाई? टू ए में बताओ किस डेट को लें, टू ए में आप मुझे बताइए। टू ए आज कुछ और है, कल कुछ और है, दिन ब दिन अपना रंग बदलती है टू ए तो। टू ए की रिटर्न दिन ब दिन अपना रंग बदलती है, तो टू ए में से डेटा कैसे उठा लें हम? टू ए तो भाई अपना दिन प्रतिदिन रंग बदलती रहती है, तो इसलिए गवर्नमेंट ने बोला कि टू ए से नहीं लेंगे, टू बी एक नई रिटर्न लाएंगे। नई रिटर्न गवर्नमेंट कब लाई थी? ये अगस्त 2020 के अंदर लाई थी और बोला कि टू बी से डेटा ऑटो पॉपुलेट होकर के ऑटोमेटिकली डेटा टू बी से कहां पर आ जाएगा आपका GSTR 3B के अंदर आ जाएगा। ठीक है, तो मेन ऑब्जेक्टिव जो था स्टैटिक रिटर्न का टू बी को लाने का वो ये था जिससे आपकी थ्री बी अपने आप जनरेट हो जाए। डेटा वही आता है इसके अंदर भी, इसके अंदर भी परचेज का डेटा, लेकिन इसके अंदर डेटा बस इस पीरियड का ही आएगा और किसी पीरियड का नहीं आएगा। फोर्टीन अगस्त से थर्टीन सितंबर तक का ही डेटा आएगा अगस्त मंथ की GSTR 2B में। और फिर सर इससे अगले मंथ की टू बी, तो सितंबर मंथ की टू बी कहां से कहां तक होगी मेरे को आप आंसर दो। फोर्टीन सितंबर से थर्टीन अक्टूबर तक जो है वो सितंबर मंथ की ड्यूटी, ये अगस्त मंथ की हमारी टू बी जनरेट होगी। ठीक है, सो इसीलिए गवर्नमेंट टू बी लेकर के आई थी। So two B is again a view, लेकिन इसको भी हम देख सकते हैं, एडिट नहीं कर सकते। स्टैटिक GST return समझ में आया? स्टैटिक GST return का क्या मतलब हो और क्यों ये गवर्नमेंट लेकर के आई? Important for the recipient और buyer of goods and service, it is available every month starting in August 2020 से अवेलेबल है and contain constant ITC data for a period whenever check back. मतलब अब अगस्त जिस मंथ की, मान लीजिए अगस्त 2021 की मैं बात कर रहा हूं, अगस्त 2021 की GSTR 2B आप अगर दो साल के बाद भी देखोगे तो वहां पर एक्स अमाउंट अगर आ रहा था पहले तो आज भी एक्स अमाउंट ही आएगा। लेकिन टू ए, अगर टू ए में कोई अमाउंट था और दो साल बाद आप चेक करोगे, हो सकता है टू ए का अमाउंट चेंज हो गया हो, किसी पार्टी ने अपनी रिटर्न फाइल ना की हो, वो बाद में फाइल कर दी हो, तो वो टू ए के अंदर हो सकता है रिफ्लेक्ट हो जाए अगस्त मंथ में। इसीलिए तो टू ए में यही तो दिक्कत आ रही थी, वो बहुत डायनेमिक रिटर्न थी, वो चेंज हो जाती थी टाइम टू टाइम, इसीलिए उसको पिक नहीं किया जा सकता था। अब यहाँ पर अगस्त मंथ में जो एक्स अमाउंट है ये आपका फिक्स हो गया कि अगस्त मंथ में इतना इनपुट आपका इस पीरियड के अंदर अंदर आया है। ITC detail will be covered from the date of filing of GSTR 1 for the preceding month up to the date of the filing for the current month M. The return is made available on 12th. अब यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, ये पुराना चीज़ लिखी हुई है, इसको भूल जाओ, ऐसे मिटाओ ऐसे मिटाओ। अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया कब जनरेट होती है, ये जनरेट होती है फोर्टीन्थ ऑफ एवरी मंथ। ठीक है, क्लियर है? फोर्टीन्थ ऑफ एवरी मंथ आपकी GSTR 2B generate हो जाती है। So giving sufficient time of three B where the ITC declare और आईटीसी में वो क्लेम हो जाता है। To be provide action to be taken against every invoice reported such as reverse ineligible subject. ये मैं आपको जब टू बी दिखाऊंगा तब समझा दूंगा क्या चीज़ बोलना चाह रहे हैं। अच्छा, तो अब मुझे आप एक आंसर दीजिए, आज डेट बताइए क्या है। वैसे मैंने आपको आज की डेट बता दी है, आज डेट है सिक्स सितंबर, अगस्त मंथ की टू बी क्या आज मेरे को मिलेगी पोर्टल के ऊपर? नहीं मिलेगी। कब मिलेगी फिर मुझे आप आंसर दो। अगस्त मंथ की अगर मैं GSTR 2B चाहता हूं कि अगस्त मंथ की टू बी मुझे देखनी है तो कब मिलेगी मुझे पोर्टल पर? मुझे फोर्टीन्थ, फोर्टीन सितंबर को, फोर्टीन्थ सितंबर को इस दिन देखना पड़ेगा, तब मुझे GSTR 2B मिलेगी। आज सिक्स्थ है, आज मुझे GSTR 2B नहीं मिलेगी पोर्टल पे। लेकिन क्या मुझे जुलाई की टू बी मिल जाएगी? जुलाई की टू बी कब जनरेट हुई होगी? अब अगर कंसेप्ट क्लियर है तो अब मैं कंसेप्ट थोड़ा सा आपके साथ और स्ट्रांग बनाता हूं। पीछे आओ, एक मंथ बैक आओ। जुलाई के लिए मुझे डेट बताओ जल्दी से आप। जुलाई मंथ की टू बी की डेट क्या होगी? मैंने अगस्त मंथ की आपको समझा दी ना, मुझे बताओ जुलाई मंथ की टू बी का पीरियड क्या होगा? भाई जुलाई मंथ का जो टू बी का पीरियड होगा वो कब से कब तक होगा? जुलाई मंथ की जो टू बी बनेगी वो कब से कब तक की बनेगी? तो वो बनेगी हमारी, देखो सितंबर मंथ की जो अगस्त मंथ की थी वो सितंबर में बनी थी, तो वो बनेगी फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई से लेकर के, फोर्टीन्थ जुलाई से लेकर के बोलो थर्टीन्थ अगस्त। क्लियर है? थर्टीन्थ अगस्त ये मेरा बनेगा जुलाई मंथ की थ्री बी का पीरियड। और फोर्टीन्थ अगस्त को, फोर्टीन्थ अगस्त को मेरा जनरेट हो जाएगी जुलाई मंथ की रिटर्न। तो फोर्टीन अगस्त मेरी निकल चुकी है डेट, मैं आपको बता देता हूँ फोर्टीन अगस्त निकल चुकी है। तो क्या मुझे जुलाई मंथ की थ्री बी पोर्टल पे, to be, to be portal पे मिल जाएगी? यस मिल जाएगी। चलिए आपको दिखाता हूँ, यहां पर आइए। अगर मैं अगस्त मंथ की टू बी देखने के लिए जाऊंगा, क्या मुझे मिलेगी टू बी? क्लिक करके देखूं, आ जाओ, पढ़ लो क्या लिखा हुआ है, आपको पढ़ा देता हूं जूम इन करके। ये मैं अगस्त मंथ की देख रहा हूं और आज डेट बता देता हूं आपको, आज डेट क्या है पता है ना आपको? आज डेट है सिक्स सितंबर, सिक्स सितंबर 2021, जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वैसे काफ़ी लोग ये डेट बताना नहीं प्रेफर करते रिकॉर्डेड वीडियोस में, हो सकता है आप ये वीडियो मेरी दो साल बाद देख रहे हो, फिर आप मुझे गाली दोगे यार इतनी पुरानी वीडियो देख रहे हो। देखो कोई भी चेंज आता है ना, कोई भी अपडेट आती है तो वो हम कोर्स के अंदर अपडेट करते रहते हैं, तो टेंशन मत लो, आपको पुराना कभी मिलेगा ही नहीं जब तक कोई चेंज नहीं होता। अब अगर इस टॉपिक में कोई चेंज ही नहीं होता तो मैं नई वीडियो बना के करूंगा क्या, ठीक है ना। लेकिन अगर चेंज हो जाता है तो मुझे नई वीडियो बना करके आपको देनी पड़ेगी। तो मुझे आंसर दो, फोर्टीन को हमारी जनरेट होगी, आज डेट है सिक्स, तो क्या होना चाहिए कि जनरेट नहीं होगी। देखो form two B shall be available only after the last cut off date, last cut off date thirteenth है, इसके आफ्टर, आफ्टर लिखा हुआ है आफ्टर, तो थर्टींथ के आफ्टर कौन सी डेट आती है बताइए? फोर्टीन्थ सितंबर को मेरी थ्री बी जनरेट होगी। यही तो एरर मुझे दिखा रहा है पोर्टल। मैंने आपको बोला था टू ए टू बी नहीं मिलेगा, आपको नहीं मिला। लेकिन वहीं पर अगर मैं इससे पिछले मंथ की आपको दिखाऊं, थोड़ा सा जूम आउट करते हैं, अगर मैं आपको सितंबर की जगह अगस्त का दिखाऊं, क्या अगस्त का मिल जाएगा? अगस्त के लिए डेट थी फोर्टीन्थ अगस्त, आओ देख लेते हैं टू बी, सॉरी अगस्त नहीं, अगस्त का तो मिलेगा नहीं, अगस्त से पहले जुलाई का, जुलाई का, जुलाई की लिए डेट है फोर्टीन अगस्त। तो जुलाई का देखेंगे यहाँ पर, ये देखिए जी पूरी डिटेल आपकी आ गई, जुलाई मंथ की पूरी डिटेल आपकी G S T R two B की यहाँ पर आ चुकी है। क्यों आ चुकी है? क्योंकि इसकी डेट क्या थी, फोर्टीन्थ अगस्त। देखो जनरेशन डेट लिखा हुआ है भाई, मैं गलत थोड़ी बोल रहा हूँ। जनरेशन डेट क्या लिखा हुआ है, फोर्टीन्थ अगस्त 2021। और इसके अंदर डेटा कौन से पीरियड का होगा मुझे बताइए। इसके अंदर डेटा जो होगा वो हमारा फोर्टीन्थ जुलाई से लेकर के कब तक, थर्टीन्थ अगस्त तक का डेटा होगा। और तभी ये फोर्टीन अगस्त को जनरेट हुई है मेरी G S T R two B. और अब ये जो मेरा डेटा आ गया ना, इसको अगर मैं चार साल बाद भी देखूंगा, दो साल बाद भी देखूंगा, तो यही फिगर दिखाएगा, ये चेंज नहीं होगा। लेकिन वहीं पर अगर टू ए की बात करूं तो टू ए हो सकता है पिछले महीने कुछ और हो, इस महीने कुछ और हो गया हो। ठीक है सर, अब आप ये भी बता दो कौन से देख करके हमको क्लेम करना है। देखो ऑटोमेटिकली जो थ्री बी होता है, थ्री बी ऑटोमेटिकली ये वाला डेटा उठाता है, यहाँ से थ्री बी ऑटोमेटिकली उठाता है। लेकिन कौन से कहाँ से आपको इनपुट क्लेम करना चाहिए वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा कहाँ से आपको इनपुट क्लेम करना चाहिए या कौन सा करेक्ट है। देखो अभी टू ए खत्म हो गई क्या सर? नहीं, टू ए खत्म नहीं। पोर्टल पे देखो ना कहाँ खत्म हुई यार, दोनों तो आ तो नहीं है रिटर्न्स। कौन से मंथ की देखोगे? जुलाई की देखो, दोनों रिटर्न्स आ रही हैं। ये देखिए टू ए भी आ रही है यहाँ पर, जुलाई की टू ए भी यहाँ पर आ रही है, ये देखिए जुलाई की टू ए, ये देखिए ये रही हमारी जुलाई की टू ए। तो सारी टू ए भी आ रही है और टू बी भी आ रही है, टू ए अभी खत्म नहीं हुई है। तो सर फिर इनपुट कहाँ से क्लेम करना है? ये क्वेश्चन जो है थोड़ा एडवांस लेवल का है, इसको जब मैं थ्री बी कराऊंगा या आगे जब हम डिटेल में आपको समझाऊंगा, आज तो खाली ओवरव्यू दे रहा हूँ रिटर्न्स का, आज ये मत समझना आज पूरा प्रैक्टिकल सेशन है, ये तो बस आपको एक ओवरव्यू दिया जा रहा है। प्रैक्टिकल सेशन तो अभी आगे आएंगे जब आपको एक्सेल में कैलकुलेशन सीखने को मिलेगी, जो आप रूल्स पढ़ करके आए थे, manner of utilization of ITC पढ़ करके आए हो, वो सारा अभी तो प्रैक्टिकली उसको अप्लाई करने का टाइम आया ना। टू बी समझ लिया हमने, जी एस टी आर टू, इसको ऐसे कांटा मार दो, मैंने आपको बता ही दिया, इसको ऐसे ऐसे कांटा मार दो, ऐसे ऐसे, क्यों? क्योंकि टू आज तक आई नहीं है, जी एस टी आर टू आज तक नहीं आई है। पढ़ लेते हैं फिर भी। G S T R two is currently suspended G S T return, suspended मतलब इसको सस्पेंड कर दिया गया है, तो इसको छोड़ो। G S T R three, G S T R three के ऊपर भी ऐसे कांटा मारो, ऐसे और ऐसे। क्यों कांटा मारो? क्योंकि ये भी एक सस्पेंडेड रिटर्न है, ये आपको नहीं मिलेगी पोर्टल में। हो सकता है लॉ में कहीं पर देखने को मिल जाए, इधर उधर भटकती भूली भटकी, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये प्रैक्टिकल है, आई नहीं आज तक जी एस टी आर थ्री। नीचे आ जाओ, G S T R three B जो है वो आई है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको समझिए। और आजकल G S T R three B जो है वो ऑटोमेटिकली जनरेट होती है। ऑटोमेटिकली का मतलब आर वन से डेटा आता है सेल का, 2A या टू बी से डेटा, टू बी से आता है वैसे ऑटोमेटिकली डेटा टू बी से आता है डेटा परचेज का, थ्री बी अपने आप बन जाती है, जो टैक्स बन रहा है उसको आप अपने आप पे कर दो, मतलब अपने आप नहीं, टैक्स तो आपको ही पे करना पड़ेगा, खैर नेट बैंकिंग से पे कर सकते हो टैक्स, वो तो मैं पोर्टल पे आपको बताऊंगा सारी चीज़ें कैसे पे होता है टैक्स, ईच एंड एवरीथिंग बताऊंगा, अभी बेसिक समझो पहले। So three B, G S T R three B is a monthly self declare to be file for furnishing summary detail. यहाँ पर भी ध्यान से पढ़ो क्या लिखा है, all outward supplies, taxable supply नहीं लिखा, नॉन GST सप्लाई नहीं लिखा, Outward Supply के अंदर सर क्या क्या आएगा, सारी चीजें जो हमने GSTR 1 में पढ़ी थी, टैक्सेबल सप्लाई भी, जीरो रेटेड सप्लाई भी, निल रेटेड सप्लाई भी, इवन नॉन GST सप्लाई भी आपकी Outward Supply के अंदर आ जाती है, क्योंकि यहाँ पर लॉ मेकर ने वर्डिंग ही ऐसी यूज करी है, Outward Supply मेड और इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम, यहाँ पर दोनों आ जाएंगे ना, क्योंकि थ्री बी में देखो ये आएगा आपका आर वन से, ये आपका आएगा टू बी से, और जो नेट टैक्स लाइबिलिटी वो बन के आएगी वो आप यहाँ पर पे कर सकते हो। GSTR three B is to be filed by normal tax payer register under GST. Sir इसका मतलब क्या हुआ, कंपोजिट टैक्सेबल पर्सन को थ्री बी फाइल नहीं करनी होती, जो पर्सन सेक्शन टेन के अंदर रजिस्टर है वो रेगुलर पर्सन नहीं होता। नॉर्मल टैक्स पेयर क्या है, जो पर्सन सेक्शन नाइन के अंदर अपनी टैक्स पे कर रहा है, नॉर्मली टैक्स पे कर रहा है, उसको नॉर्मल टैक्स पेयर बोलते हैं। कंपोजिट टैक्सेबल टैक्सेबल पर्सन होता है ना एक, जो सेक्शन टेन में रजिस्टर होता है, उसको भैया G S T R three B file नहीं करनी। फिर सर क्या फाइल करनी होती है मैं बता देता हूँ आपको। उसको जो है G S T R three B की जगह C M P zero eight payment के लिए फाइल करना होता है और उसके लिए G S T R four return होती है। अभी इसके बाद मैं पढ़ूंगा, इसके बाद मैं कंपोजिट वालों के लिए ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो जो थ्री बी होती है हमारी वो किसके लिए होती है बताओ। सो ये जो थ्री बी हमारी रिटर्न है ये रिटर्न होती है नॉर्मल पर्सन के लिए, नॉर्मल पर्सन के लिए। एंड then है the sale and input tax credit to be reconcile with GSTR one and two B every tax period before filing GSTR 3B and GST and reconciliation crucial to identify mismatch in data that may be lead. ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकल बातें बोल रहे हैं, मैं आपको जब कराऊंगा एक्सेल में डेटा दिखाऊंगा जब कैसे आपको वहाँ से डेटा फेच करना है, कैसे डेटा आपको फिल करना है Returns के अंदर, वहाँ पे चीज़ें समझाऊंगा। Now the filing frequency of G S T R two B, filing frequency क्या होती है। अब यहाँ पर फाइलिंग फ्रीक्वेंसी आपको कैसे समझनी पड़ेगी, आपको पहले समझना पड़ेगा। एक तो होता है मंथली, आपको मैं ये वहाँ पर समझा देता हूँ कहाँ पर, इधर आ जाइए। फाइलिंग फ्रीक्वेंसी मतलब ड्यू डेट क्या होती है फाइलिंग की, GSTR 1 की ड्यू डेट क्या होती है जल्दी से बताओ। नॉर्मल टैक्स पेयर के लिए इलेवेंथ ऑफ फॉलोइंग मंथ, और जो हमारा कंपोजिट वाला होता है क्वार्टरली सी एम पी जीरो, कहाँ खो रहा हूँ मैं, जो क्वार्टरली क्यू आर एम पी वाला पर्सन होता है, क्यू आर एम पी वाले के लिए ड्यू डेट क्या होती है, thirteenth of following quarter, quarter का जो फॉलोइंग मंथ होता है उसके थर्टीन तक उसको फाइल करनी होती है। थ्री बी की ड्यू डेट क्या होती है उसको समझिए। G S T R three B की G S T R 3B की ड्यू डेट क्या होती है उसको समझिए बहुत ही ध्यान से। देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था क्यू आर एम पी वाला, एक तो होता है नॉर्मल यानी अदर देन QRMP, एक होता है, दूसरा कौन सा होता है Q R M P. Q R M P की फुल फॉर्म क्या होती है sir? Quarterly return monthly payment, ठीक है। सो इसके लिए ड्यू डेट क्या होती है वो मैं आपको बताता हूँ। पहले नॉर्मल वाले के लिए, नॉर्मल वाले के लिए जो ड्यू डेट होती है G S T R three B की, वो ट्वेंटीथ ऑफ फॉलोइंग मंथ। और अगर आप ये डिले करते हो तो यहाँ पर आपकी लेट फीस लगना स्टार्ट हो जाती है। सर लेट फीस यहाँ पर कितनी लगती है, वैसे मैं वो आपको आगे समझाऊंगा बट अभी कवर कर देता हूँ। ट्वेंटी तक अगर आपने अपनी G S T R three B file नहीं की तो पचास रुपये या बीस रुपये, मतलब सर दो दो रेट कैसे हैं, पचास रुपये पर डे, और ये रेट है पर डे का, पर डे का फिफ्टी रुपी तब लगता है जब आपकी कोई टैक्सेबल लाइबिलिटी होती है। और अगर निल रिटर्न आप फाइल करते हो, निल के केस में बीस है और, और अदर देन निल के केस में फिफ्टी रुपी पर डे है। एंड यहाँ पर एक मैक्सी, मैक्सिमम कैप भी लग चुकी है, जो कि मैं आपको अलग सेशन में कवर करूंगा कि मैक्सिमम कैप कितनी है यहाँ पर। लेकिन फिफ्टी रुपीज़ पर डे और या फिर twenty rupee per day, fifty rupee अगर आपकी टैक्सेबल लाइबिलिटी कुछ बनती है, निल की फाइल कर रहे हो तो ट्वेंटी रुपी पर डे। अब ये टोटल है, टोटल का मतलब क्या, इस पचास में पच्चीस रुपये सी जी एस टी के होते हैं, पच्चीस रुपये एस जी एस टी के होते हैं, और इस बीस में दस रुपये सी जी एस टी के, दस रुपये एस जी एस टी के, ठीक है। क्योंकि दो एक्ट चलते हैं ना साथ में, भूल जाते हो। अगर सेम स्टेट की सप्लाई होती है तो सी जी एस टी और एस जी एस टी लगता है ना, तो सेंट्रल और स्टेट दोनों लेट फीस लेंगे ना भाई, आपस में बंटवारा कैसे होगा, सेंट्रल और स्टेट दोनों लेंगे। तो पचास रुपये मैंने आपको टोटल बताया, पच्चीस स्टेट का, पच्चीस सेंट्रल का। इसी तरीके से निल, अगर आपकी निल रिटर्न है, मतलब कोई सेल और परचेज ही नहीं है आपकी, तो उस केस में दस रुपये, दस रुपये सी, दस रुपये सी जी एस टी लगता है, दस रुपये, दस रुपये सेंट्रल लेती है, दस रुपये स्टेट लेती है, और बीस रुपये की आपकी जो है वो लेट फीस यहाँ पर लगती है टोटल के अंदर पर डे की। इसको फिर आपको मल्टीप्लाई करना होता है नंबर ऑफ डेज से, तो वो आपकी टोटल लेट फीस आ जाती है जितने दिन आप डिले करोगे। तो थ्री बी जो है इसीलिए बोला जाता है। और नील का मतलब आप समझ ही गए होगे, आपको सेल करो सेल ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता, थ्री बी एक मैंडेटरी रिटर्न है, फाइल करनी ही करनी है। नहीं करोगे तो लेट फीस देनी पड़ेगी, भले ही कोई भी सप्लाई नहीं की तो बीस रुपये पर डे लग जाएंगे, थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल जाएगा, लेकिन लेट फीस यहाँ पर भी लग जाएगी। अच्छा, क्यू आर एम पी में दो स्टेट है, मतलब दो कैटेगरी हैं, एक है कैटेगरी ए के स्टेट, यहाँ पर स्टेट वाइज बांटा हुआ है, कुछ स्टेट के लिए इन्होंने एक डेट दी है, कुछ स्टेट के लिए दूसरी डेट दी है। जो स्टेट ए है, कैटेगरी ए के स्टेट और कैटेगरी बी के स्टेट, अब ये कौन कौन से स्टेट है वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। कैटेगरी ए के स्टेट के लिए ड्यू डेट जो होती है वो होती है ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ, अब ये फॉलोइंग मंथ नहीं, फॉलोइंग मंथ ऑफ क्वार्टर, जब क्वार्टर खत्म हुआ उससे नेक्स्ट वाले मंथ में, और ये इसके लिए होती है ट्वेंटी फोर्थ। कैटेगरी ए के स्टेट के लिए ट्वेंटी सेकेंड, कैटेगरी बी के स्टेट के लिए ट्वेंटी फोर्थ। और ये डेट जो है क्वार्टर खत्म होने का, क्वार्टर के नेक्स्ट वाला जो मंथ है उसमें, यानी सेकंड क्वार्टर की चलो मैं बात करता हूँ। सेकंड क्वार्टर कहाँ से स्टार्ट होता है? जुलाई, अगस्त और सितंबर से, और सितंबर से अगला महीना अक्टूबर। तो सेकंड क्वार्टर के लिए, क्वार्टर टू के लिए थ्री बी की ड्यू डेट क्या होगी? सेकेंड अक्टूबर और ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर। क्लियर है? ठीक है जी, ये चीज़ क्लियर हो गई। और फिर डिले करते हो तो लेट फीस जो है वो सेम है, लेट फी में कोई वो नहीं है, यहाँ पर भी सेम लेट फीस आपकी लगाई जाती है। तो ये हमारी ड्यू डेट्स की बात थी, GST की ड्यू डेट्स की, ठीक है, वो मैंने आपको समझा। अच्छा, कैटेगरी ए और कैटेगरी बी देख लो आप कौन सी है। कैटेगरी ए को यहाँ पर कैटेगरी एक्स लिखा हुआ है, तो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा, केरला, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और the union territory of Daman Diu, Dadra Haveli, Pondicherry, Aman, Andaman Nicobar island and Lakshadweep जो है, इनकी ये कैटेगरी ए में है। कैटेगरी एक्स की जगह ए मैंने आपको बताया था, यहाँ पर एक्स लिखा हुआ है। इनके लिए ड्यू डेट होती है twenty second of following month of the quarter. और जो नीचे हमारे बैलेंस बाकी जो भी स्टेट बच गए वो नीचे आ गए हैं, और उनके लिए क्या होती है twenty fourth of the following month of the quarter GSTR three B file करने की ड्यू डेट। लेकिन GSTR 3B तो क्वार्टरली जाती है, क्वार्टर क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर ना थ्री बी तो क्वार्टरली जाती है, लेकिन टैक्स आपको मंथली पे करना होता है। कहने का मतलब, मान लीजिए मेरा एक क्लाइंट है जिसने क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट की हुई है, उसने अगस्त मंथ में कोई सेल करी, अगस्त मंथ में कोई सेल करी उसके ऊपर उसका GST बनता है, तो वो अगस्त मंथ का GST उसको पे करना पड़ेगा कब तक? अगले महीने की 25 तारीख तक। वो पीएमटी जीरो सिक्स फॉर्म के थ्रू पे होता है, twenty fifth of the following month आपको पे करना होता है। लेकिन रिटर्न फाइल नहीं करनी, GSTR 3B तो आप पूरे क्वार्टर की फाइल करोगे, लेकिन जो GST की पेमेंट होती है वो आपको हर महीने करनी ही करनी पड़ेगी। क्यूआरएमपी का मतलब समझो ना, क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट, मतलब GST अगर आपका कोई बनता है उसकी पेमेंट आपको मंथली ही करनी पड़ेगी, पेमेंट क्वार्टरली नहीं करनी GST की, GST की पेमेंट मंथली ही रहेगी, बस रिटर्न जो है GSTR 3B जो है वो आप क्वार्टरली फाइल कर सकते हैं। ठीक है, अब प्रैक्टिकल कैसे होता है वो मैं आपको दिखाऊंगा, ये सारी चीज़ें तो एक्सेल में कैलकुलेशन होगी, सब कुछ दिखाऊंगा, अभी तो आपको खाली एक ओवरव्यू दे रहा हूँ Returns का। नेक्स्ट हमारी रिटर्न आती है GSTR 4। GSTR 4 कौन सी रिटर्न होती है इसको समझिए बहुत ध्यान से। GSTR 4 आपकी एनुअल रिटर्न होती है, किसके लिए होती है मैंने आपको बताया था, सेक्शन 10 ध्यान करो CGST एक्ट का जो पढ़ करके आए हो, अब आपको पता चलेगा लॉ की अहमियत, लॉ की वैल्यू, सेक्शंस की वैल्यू। अब मैं आपको section 16 sub section 2 clause double A बोलता हूं तो आपको पता होता है कि वो फाइनेंस एक्ट 2021 में अमेंडमेंट आई थी। नहीं देखी है क्लासेस तो भले ही आपके तोते उड़ रहे हों, लेकिन अगर आपने देखी है तो आपको जरूर पता होगा। अगर मैं बोलता हूँ सेक्शन 10 तो सेक्शन 10 में आपको पता होगा एक कंपोजिट सप्लायर सेक्शन 10 के अंदर रजिस्ट्रेशन कराता है। सेक्शन 9 वो कलेक्शन एंड लेवी का होता है।
सारी चीज़ें अब आपको पता है। तो सेक्शन 10 के अंदर एक कंपोजिट सप्लायर आता है, GSTR 4 उसके लिए एनुअल रिटर्न होती है। एनुअल रिटर्न कंपोजिट सप्लायर को एनुअल रिटर्न फाइल करनी होती है GSTR 4 में। तो क्या सर कंपोजिट सप्लायर को GSTR 1 और 3 भी फाइल नहीं करनी होती? Answer is no, answer is no, answer is no. तीन बार रिपीट कर दिया मैंने। एक कंपोजिट सप्लायर को खाली कौन कौन सी करनी होती है? GS, GSTR 4 करनी होती है और एक टैक्स की पेमेंट करनी होती है CMP 08 के थ्रू, CMP 08, और ये भी क्वार्टरली होती है। यहाँ पर टैक्स की पेमेंट भी क्वार्टरली ही की जाती है, मंथली नहीं होती है। टैक्स की पेमेंट भी यहाँ पर क्वार्टरली होती है। कंपोजिट सप्लायर को, यार कंपोजिट सप्लायर छोटा सप्लायर होता है ना, ध्यान है ना, वो क्लास, वो वाली क्लास ध्यान है कंपोजिट सप्लायर की, छोटा पर्सन होता है भैया, इतने ज़्यादा वो उस कंप्लाइंस नहीं कर सकता, तो उसी को बेनिफिट देने के लिए तो स्कीम आई थी कंपोजिशन स्कीम। तो उसको वो जो टैक्स की पेमेंट होती है CMP 08 quarterly basis पर कर सकता है और पूरे साल में उसको एक रिटर्न फाइल करनी है बस। यार कितना सिंपल है, पूरे साल में बस 4 बार टैक्स की पेमेंट करनी है पर क्वार्टर की, ठीक है, और एक साल में एक बार बस पूरी एनुअल रिटर्न भरनी है, तो गिनती की 5 रिटर्न हुई ना। इसीलिए कंप्लाइंस सिंपल करने के लिए तो एक कंपोजिट सप्लायर जो है वो बनाया था, ये कंसेप्ट बनाया था कंपोजिट सप्लायर का। That was to be filed by the composite taxable person under GST by thirteenth of the year following the relevant financial year. Thirtieth April तक आपको फाइल करनी होगी। It has replace the, अच्छा ये आई कब थी? 1920 में ही आई थी GSTR 4। It has replace the GSTR 9A एक हुआ करती थी। अब ध्यान से सुनो, कंफ्यूज हो गए आप। एक अभी नीचे पढ़ेंगे हम 9A, तो GSTR 9A जो थी वो पहले आई थी, अब उसको हटा दिया गया है। GSTR 9A के अंदर भी QRMP वालों को एनुअल रिटर्न फाइल करनी होती थी, 9A को हटा दिया गया है, खाली GSTR 4 file करनी है कंपोजिट सप्लायर को पूरे ईयर के अंदर। बोलिए जी क्लियर है? कोई इशू नहीं जी, कोई इशू नहीं है। और तो चलिए, और कब तक करनी होती है? थर्टीथ अप्रैल तक करनी होती है और फॉलोइंग ईयर। कहने का मतलब अगर मैं 2021 की बात करूं, 2021 जो अभी खत्म हुआ है, इसके लिए ड्यू डेट बताइए मेरे को। 2021 के लिए ड्यू डेट होगी थर्टीन्थ अप्रैल। क्या डेट होगी? थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 2021। लेकिन गवर्नमेंट ने डेट ऑब्वियसली एक्सटेंड, एक्सटेंड तो गवर्नमेंट के पास पावर होता है, गवर्नमेंट इस डेट को एक्सटेंड भी कर सकती है, और कोरोना की वजह से एक्सटेंड भी किया था, ठीक है। और thereafter a simple challan in form CMP 08 file by eighteenth of the month. CMP 08 मैंने बताया था सक्सीडिंग एवरी क्वार्टर। CMP 08 की बात यहाँ पे की हुई है कि CMP 08 क्या होता है। अब ये रिटर्न आपको मैं बार बार इसलिए नाम ले रहा हूँ ना जिससे आपके दिमाग में ये नाम बैठ जाए, ठीक है। तो CMP 08 जो होती है वो क्वार्टरली वाले के लिए टैक्स की पेमेंट करनी होती है उसको, तो उसको CMP 08 file करनी होती है। कब तक? Eighteenth of the following month succeeding the quarter. यानी उस पेमेंट कैसे होती है, एक कंपोजिट सप्लायर क्वार्टरली पेमेंट करता है, तो क्वार्टर खत्म होने का नेक्स्ट मंथ का जो एटीन्थ है वो उसके लिए ड्यू डेट होती है, और उससे ज्यादा डिले करेगा तो वही लेट फीस लगती है फिर।
ठीक है। और फिर नीचे इन्होंने बताया है, इसको तो छोड़ दो, ये तो वो है, हमने पढ़ लिया है वैसे ये पॉइंट ऑलरेडी, किस किस के लिए एप्लीकेबल होती है कंपोजिट सप्लाई। GSTR 5 पढ़ो। अब ये GSTR 5 ये कौन सी होती हैं, ये ना मिसलेनियस Returns होती हैं जो नॉर्मली नहीं लगती, हर किसी के ऊपर नहीं लगती, स्पेसिफिक केस के अंदर लगती हैं। जैसे कि GSTR 5 is a return to be filed by non resident foreign tax payer. एक non resident foreign tax payer है, वो इंडिया में आता है। मान लीजिए इंडिया में हमने कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराया है, जैसे काफ़ी सारे इवेंट्स होते हैं ना, कोई मान लीजिए इंडिया में वो बुक फेयर हो गया या कोई ऐसा फेयर हो गया, तो वहाँ पे बाहर की कोई कंपनी आती है, नॉन रेजिडेंट पर्सन आता है और इंडिया में आकर के इंस्टॉल लगाता है, सेल करता है। अब इंडिया में सेल करेगा, GST देना पड़ेगा, तो वो जो पर्सन टैक्स भरेगा वो कहाँ भरेगा, GSTR 5 में भरेगा। फिर उसको आर वन थ्री बी और GST 9 वो सब नहीं भरना, उसको खाली क्या भरना है, GSTR 5 भरना है। बात क्लियर हो रही है ना? सी देखो, कंपोजिट सप्लायर को क्या क्या भरना है, कंपोजिट सप्लायर को भरना है GSTR 4 और CMP 08 से टैक्स की पेमेंट करनी है। एक non resident foreign tax payer है, उसको क्या भरना है, GSTR 5 भरना है, उसको आर वन थ्री बी से कोई मतलब नहीं है। Who are registered under GST and carry out business transaction in India, मतलब इंडिया में आकर जो मैंने आपको एग्जांपल दिया वो। The detail constant detail of out, outward supply, inward supply received, debit note, credit note, taxable supply and tax paid. The GSTR 5 is to be filed by monthly 20th of the each month under GST tax is paid, मतलब अगले महीने के 20 तारीख तक आपको फाइल करनी होती है। Then आती है नेक्स्ट आती है GSTR 5A। 5A क्या होती है, ये होती है समरी रिटर्न, और ये किसके थ्रू, ओएडआर के थ्रू फाइल की जाती है। ओएडआर का मतलब क्या होता है, online information and data exchange की सर्विस जो कि इंडिया के अंदर दी गई है, तो उन एंटिटीज को ये फाइल करनी होती है ओएडआर वाली। ये कब तक, ट्वेंटी ऑफ एवरी मंथ तक। ये स्पेशल स्पेशल Returns होती है, देखिए मिसलेनियस Returns होती हैं, हर किसी को ये फाइल करने की जरूरत नहीं होती है। GSTR 6 ये भी स्पेशल किसके लिए होती है, ISD supplier जो होता है उसके लिए होता है, उसके लिए GSTR 6 होती है। तो GSTR 6 is a monthly return to be ISD। ध्यान आया, सेक्शन नंबर कौन सा था मुझे जल्दी से बताओ। इनपुट टैक्स क्रेडिट में हमने पढ़ा था ISD वाला concept, section number 20 and 21, इन दो सेक्शंस के अंदर हमने बात की थी ISD supplier की, इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर की। तो इसको GSTR 6 file करनी होती है नेक्स्ट मंथ की 13 तक, मतलब करंट मंथ का है तो नेक्स्ट मंथ की 13 तक उसको अपनी GSTR 6 file करनी होती है। सर क्या ISD supplier को R one three B file नहीं करनी होती? Answer is no, answer is no. बता तो रहा हूं ये स्पेशल केस है, स्पेशल कलेस ही मान लो आप, <laughs> नहीं कलेस नहीं है, स्पेशल केस है। इन स्पेशल केसेस में स्पेशल रिटर्न जाती हैं। एक foreign non resident taxable person को GSTR 5 file करनी है, एक ओएडआर वाले पर्सन को 5A file करनी है, एक कंपोजिट सप्लायर को क्या फाइल करनी है, GSTR 4 file करनी है, एक ISD वाले को क्या फाइल करनी है, GSTR 6 file करनी है थर्टीन्थ ऑफ एवरी मंथ तक। ठीक है, नेक्स्ट हमारी GSTR 7। अब GSTR 7 किसको फाइल करनी होती है? ये मंथली रिटर्न होती है ये भी, और किसको फाइल करनी होती है? टीडीएस जिसको डिडक्ट करना है। क्या सर GST के अंदर भी टीडीएस होता है? बिल्कुल होता है GST के अंदर टीडीएस। मैं बताता हूँ किसके ऊपर अप्लाई होता है। GST के अंदर जो गवर्नमेंट एंटिटीज होती हैं, जो पीएसयूज होते हैं, उनके ऊपर ये टीडीएस वाले प्रोविजंस अप्लाई होते हैं। GST के टीडीएस की बात कर रहा हूँ। उनको जब भी उनको कोई पेमेंट करनी होती है तो टीडीएस काटना होता है GST के अंदर वन परसेंट की रेट से, वन परसेंट के रेट से उनको टीडीएस यहाँ पर काटना होता है। तो वो एंटिटी अगर कोई है, आप कभी देखना, आप कभी ऑडिट करोगे किसी पब्लिक सेक्टर एंटिटी का या पीएसयू का, तो आपको वहाँ पर मिलेगा कि उन्होंने GST का टीडीएस वो अलग काटते हैं। इनकम टैक्स का तो कटेगा ही कटेगा, अगर इनकम टैक्स का एप्लीकेबल है वो तो कटेगा ही कटेगा, GST का अगर एप्लीकेबल होता है तो GST का टीडीएस भी वहाँ पर काटा जाता है। अब क्वेश्चन आता है उनको कौन सी रिटर्न फाइल करनी पड़ती है, तो ड्यू डेट उसकी जो होती है seventh is the month of seventh of every month, यानी हर महीने की सेवन्थ को आपको टीडीएस की वो जो रिटर्न है फाइल करनी होती है। इसमें क्या क्या, अच्छा अब लेकिन बात को बहुत ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से। अभी तो ऊपर हम पढ़ करके आए, क्या पढ़ करके आए कि भाई कंपोजिट सप्लायर खाली GSTR 4 file करेगा, CMP 08 file करेगा, R one three B नहीं फाइल करेगा। कंसेप्ट बना के चलना मेरे साथ साथ। GSTR 5 कौन फाइल करेगा? एक non resident foreign taxable person, लेकिन वो खाली GSTR 5 फाइल करेगा। 5A ओइडार वाला पर्सन जो है, online information and data access, data access और रिट्रीवल सर्विसेज जो है वो भी 5A file करेगा, आर वन थ्री बी फाइल नहीं करेगा। GSTR 6 एक ISD वाला पर्सन जो है वो खाली ISD ये फाइल करेगा GSTR 6। लेकिन, लेकिन जो आपका PSU है, जो पब्लिक सेक्टर यूनिट है, वो GSTR 7 भी फाइल करेगी, आ, कब तक? टेंथ ऑफ फॉलोइंग मंथ तक, और इसके साथ साथ अपनी आर वन भी फाइल करेगी और अपनी थ्री बी भी as per normal procedure file करेगी। बोलिए, ये चीज़ इंपॉर्टेंट होती है समझना, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि खाली GSTR 7 file कर दी या GSTR 7 file ही नहीं करी। ध्यान रखिएगा, अगर गवर्नमेंट एंटिटी है उसके ऊपर अप्लाई होते हैं। और मैंने ऐसी ऐसी एंटिटीज़ के भी ऑडिट किए हैं, मैं आपको केस बताता हूँ जहाँ पर वो पब्लिक एंटिटीज़ हैं, उनको टीडीएस काटना है, वो टीडीएस काट ही नहीं रहे, टीडीएस ही नहीं काट रहे। फिर जब उनसे पूछा गया कि भाई आप तो इसके सेक्शन के अंदर कवर हो, सेक्शन 51 52 होता है GST का, मैंने अभी आपको नहीं पढ़ाया, अभी नहीं पढ़ाया है, टेंशन मत लो, पढ़ा दूंगा। उसके अंदर लिखा हुआ है कि भाई गवर्नमेंट एंटिटी जो है उसको टीडीएस डिडक्ट करना है, और उन्होंने टीडीएस डिडक्ट ही नहीं कर रहे वो, तो उनको बताया समझाया, तब जाकर के उन्होंने फिर टीडीएस का जो है रिटर्न जो है GSTR 7 फाइल करना उन्होंने स्टार्ट किया। टेंथ ऑफ फॉलोइंग मंथ तक जो है उनको करना होता है। नेक्स्ट हमारी हमारी आती है GSTR 8। GSTR 8 किस चीज किस किस के लिए होता है उसको ज़रा समझते हैं।
GSTR 8 जो होती है ई कॉमर्स ऑपरेटर होते हैं लाइक अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो जो होते हैं, इनको GSTR 8 file करनी होती है एक ई कॉमर्स ऑपरेटर को। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर ही लायबिलिटी आती है टीसीएस कलेक्ट करने की। GST के अंदर भी टीडीएस और टीसीएस के कंसेप्ट होते हैं, लेकिन थोड़े से अलग होते हैं। मतलब इनकम टैक्स में वो अमाउंट वाइज चलते हैं और नेचर वाइज चलते हैं, यहाँ पर जो है वो पर्सन वाइज चलते हैं। मतलब ऊपर जो है पीएसयू कवर होती हैं ज़्यादातर, जो गवर्नमेंट एंटिटी अंडरटेकिंग्स होती हैं वो उनके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं टीडीएस वाले प्रोविजन, और ये टीसीएस वाले प्रोविजन एप्लीकेबल होते हैं ई कॉमर्स ऑपरेटर्स जो होते हैं हमारे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो, मिंत्रा, इन सब के ऊपर टीसीएस वाले प्रोविजन एप्लीकेबल होते हैं। और तो e commerce operator registered GST, उसको GSTR 8 file करनी होती है। एंड इन दोनों ही केस में ये रिटर्न तो ये फाइल करेंगे ही करेंगे, जो इनकी नॉर्मल GSTR 1 होती है वो भी फाइल करेंगे, सॉरी, और GSTR 3B जो होती है वो भी फाइल करेंगे। ठीक है, आगे आ जाओ। GSTR 9 जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी तो पूरा डिटेल सेशन आपके साथ होगा, सारी चीज़ें यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। GSTR 9 जो होती है वो हमारी एनुअल रिटर्न होती है, सभी को फाइल करने की ज़रूरत नहीं होती है। किसको फाइल करनी होती है? देखिए अभी मैं बात कर रहा हूँ फाइनेंशियल ईयर 20 एंड 21 का आपको बता देता हूँ, बाकी इससे आगे का ईयर्स का मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपडेट करता रहूँगा कि क्योंकि लिमिट ना घटती बढ़ती रहती है। तो GSTR 9 की जो लिमिट है वो कितनी है, एनुअल रिटर्न होती है, एनुअल रिटर्न, और इसकी जो लिमिट है वो कितनी है, अभी 2 करोड़ है। अगर आपके क्लाइंट की टर्नओवर 2 करोड़ से ज़्यादा है तभी ये मैंडेटरी, अदरवाइज ऑप्शनल है। मतलब 20-21 की टर्नओवर आपकी 2 करोड़ को एक्सीड कर गई तो आपके लिए मैंडेटरी, अदरवाइज ऑप्शनल है। अब इसको पढ़िए, to be file by tax tax payer registered GST, it is due by, और इसकी ड्यू डेट क्या होती है, thirty first of the thirty first December of the following, मतलब मतलब 20-21 के लिए इसकी ड्यू डेट होगी। इसका जो फॉलोइंग ईयर है 20-21 का ईयर फॉलोइंग 21-22 के दिसंबर, तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 जो है वो इसकी ड्यू डेट है। ऑब्वियसली गवर्नमेंट के पास पावर होती है इस डेट को एक्सटेंड करने की। तो following year the relevant financial year as per GST law, it contains, मतलब अब कंटेन तो क्या करती है, पूरे साल की इन्फॉर्मेशन इसके अंदर जो है कंटेन होती है, प्लस कोई अमेंडमेंट, कोई चीज़ आपने बाद में की है उसको भी आप यहाँ पर एडजस्ट करवा सकते हैं। इसकी डिटेल मैं भी आपको नहीं बताऊंगा, जब GSTR 9 का कंसेप्ट हम पढ़ेंगे, GSTR 9 को डिस्कस कर रहे होंगे, वहाँ पे आपको ये डिटेल में बताऊंगा कि भाई 9 जो है पूरा है क्या। अभी सिंपली आप क्या समझो, जो आपने पूरे महीने की 12 Returns फाइल करी हैं, 12 GSTR 1, 12 GSTR 3B, उसका निचोड़ है एनुअल रिटर्न। और वैसा मतलब वही है, एनुअल रिटर्न पूरे साल की रिटर्न आपकी वो है। ठीक है, 9A जो इस पे ऐसे कांटा मार दो ऐसे ऐसे, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले बताया, इसकी जगह क्या आ चुकी है, GSTR 4 आ चुकी है, कंपोजिट के लिए होती थी, अब ये भी हट चुकी है।
Nine C, nine C, nine C क्या होती है, ये भी मैं किसके साथ डिस्कस करूंगा, GSTR 9 के साथ। वैसे आपको बता देता हूँ, नाइन सी जो होती है वो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट होती है। मान लीजिए कोई आईटीसी आपने कम लिया, ज़्यादा लिया, कैसे लिया कैसे नहीं लिया, बाद में आपको डिटेल में बताऊंगा। रिकंसिलेशन स्टेटमेंट होती है और पिछले साल तक, पिछले साल तक यहाँ पर आपको एक सीए या सीएमए की रिक्वायरमेंट होती थी, उसको यहाँ पर ऑडिट करना होता था और साथ में ऑडिट फॉर्म अटैच करना होता था। लेकिन अब फाइनेंशियल ईयर 20 एंड 21 से ऑडिट की रिक्वायरमेंट ख़त्म कर दी है। अब सेल्फ सर्टिफिकेशन बेसिस पर ये किया जा सकता है। मतलब अब यहाँ पर ऑडिट की ज़रूरत नहीं होती, अब जो है टैक्स पेयर खुद ही उसको सेल्फ सर्टिफिकेशन बेसिस पर जो है फाइल कर सकता है। तो ये चेंज यहाँ पर ये लेकर के यहाँ पर नीचे दिया भी हुआ है। देखिए यूनियन बजट 2021 में क्या हुआ था, ये, ये फाइनेंस एक्ट 2021 की अपडेट पढ़ी तो थी, भूल गए, बताया था ना मैंने आपको अपडेट्स में, मैंने आपको कवर किया था सेक्शन में कि भाई यहाँ से जो आपकी नाइन सी के साथ अब ऑडिट फॉर्म नहीं जाता, खाली नाइन सी जाती है। नाइन सी खत्म नहीं हुई है, नाइन सी अभी भी फाइल होती है, लेकिन सेल्फ सर्टिफिकेशन बेसिस पर अब वो फाइल करनी होती है। बाकी डिटेल्स जब आपको ये कर, कराऊंगा मैं, सेशन लूंगा इसका, तब बताऊंगा इसके बारे में। GSTR 10, हाँ ये, ये समझ लो, इसका भी वैसे ये होती है जब आप कैंसिलेशन कराते हैं, अपना GST कैंसिल कराते हैं, तब आपको GSTR 10 फाइल करनी होती है। इसको बेसिकली कौन सी रिटर्न बोलते हैं, ये आपकी फाइनल रिटर्न होती है, फाइनल रिटर्न। और GSTR 9 को एनुअल रिटर्न बोलते हैं। तो एनुअल रिटर्न और फाइनल रिटर्न जो है वो अलग अलग रिटर्न होती हैं। GSTR 9 हमारी एनुअल रिटर्न होती है, GSTR 10 फाइनल रिटर्न होती है, जो कि जब आपका कैंसिलेशन अप्रूव हुआ, जैसे डिपार्टमेंट, देखो मैं कैंसिलेशन वाले चैप्टर में वैसे इसको डिस्कस करूंगा, लास्ट में ही होगा हमारा कैंसिलेशन वाला टॉपिक जो है। सबसे पहले आपको GST REG 16 file करनी होती है। REG 16 क्या होती है, ये एप्लीकेशन फॉर कैंसिलेशन होती है। उसके बाद डिपार्टमेंट आपकी उस एप्लीकेशन को अप्रूव करता है। तो डिपार्टमेंट जब अप्रूव करता है उसके with in sorry thirty days नहीं, three month, with in three month आपको GSTR 10 फाइल करनी होती है। तो इसको फाइनल रिटर्न बोलते हैं। ये तो आपको लाइव डेमो बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा मैं आगे चल करके। नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा GSTR 11। तो GSTR 11 जो होती है वो किस चीज़ के लिए होती है, वो होती है जैसे जो इंडिया के अंदर बाहर की एम्बेसीज होती हैं ना, तो बाहर की एम्बेसीज होती हैं उनको GST नंबर नहीं दिया जाता, उनको यूनिक आइडेंटिटी नंबर दिया जाता है। सो उनको सेक्शन 11 की जो ये Returns होती हैं ये फाइल करनी होती है। लिखा हुआ है देखो, जो फॉरेन डिप्लोमेटिक मिशंस हैं, embassies not liable to tax in India, इन सबको ये वाली रिटर्न फाइल करनी होती है, ठीक है। और late filing of GST returns, ये थोड़े छोटे से कंसेप्ट हैं, इनको समझ लेते हैं। Late filing of GST returns, so जी सारी Returns आपको टाइमली फाइल करनी है, वरना लेट फीस आपके ऊपर लगाई जा सकती है। अब लेट फीस से रिलेटेड आपके साथ एक छोटी सी टॉपिक डिस्कस कर लेता हूँ।
देखो GSTR 1 और 3B main important होती हैं, इन पर डिस्कस करते हैं। 3B तो आप एक दिन भी डिले करोगे तो लगेगी, आर वन में अभी पोर्टल नहीं लगाता है, लेकिन लास्ट ईयर ही जो काउंसिल की मीटिंग हुई थी वहाँ पर इन्होंने बोला था कि भाई आर वन के ऊपर भी अब GST की लेट फीस पोर्टल पे लगाना स्टार्ट कर देंगे। देखो लॉ के अंदर लिखा हुआ है, चाहे आप आर वन को डिले करो चाहे थ्री बी को डिले करो, आपके ऊपर लेट फीस लगेगी, लेकिन GST पोर्टल के ऊपर आर वन के ऊपर लेट फीस नहीं लगाता, पोर्टल कैलकुलेट नहीं करता, मतलब पोर्टल पर वो चीज़ अभी एप्लीकेबल नहीं हुई है, लेकिन थ्री बी जो है उसके ऊपर लेट फीस लगाई जाती है। तो डिपार्टमेंट ने बोला कि अगर आर वन आप थ्री बी की ड्यू डेट तक फाइल कर देते हैं, यानी मंथली वाले की बात करूं तो आर वन अगर 20 तारीख तक फाइल कर दोगे तो नहीं लगेगी, लेकिन 20 के बाद फाइल करोगे तो आर वन के ऊपर भी लेट फीस लगना स्टार्ट हो जाएगी। और ये अपडेट मैं आपको दे रहा हूँ, अभी नहीं हुआ ये एप्लीकेबल, अभी तो इस पर नहीं लगती है, इस पर लगती है, लेकिन कुछ टाइम के बाद, कुछ टाइम के बाद हो सकता है आर वन के ऊपर भी आपकी लेट फीस लगनी स्टार्ट हो जाए और बहुत जल्दी लगनी स्टार्ट हो जाएगी। I am pretty sure R one के ऊपर भी आपकी लेट फीस लगना स्टार्ट हो जाएगी। Then interest कितना पे करना होता है, वैसे मैंने आपको सेक्शन नहीं पढ़ाया, सेक्शन 50 के अंदर इंटरेस्ट की बात की हुई है, 18% पर एनम के हिसाब से आपको इंटरेस्ट देना होता है। अगर आप जो है डिले करते हैं टैक्स की पेमेंट में तो लेट फीस तो आपको देनी देनी होती है, साथ में लेट फीस के साथ साथ इंटरेस्ट भी देना होता है। अगर आपका कोई टैक्स बनता है, नील की रिटर्न फाइल कर रहे हो तो किसके ऊपर दोगे, टैक्स के ऊपर ही तो निकालोगे ना 18%, टैक्स ही नील है तो भैया इंटरेस्ट तो नील बनेगा ही बनेगा। लेकिन अगर आपका GST बनता है, कोई भी टैक्स बनता है तो 18% निकालना, वो भी किसके ऊपर, नेट टैक्स लायबिलिटी। इसको भी ध्यान से सुन लो, इस पर बहुत कलेश हुए, बहुत ज़्यादा कोर्ट तक में केस गए और फिर बाद में जाकर के गवर्नमेंट ने इसको, गवर्नमेंट पता है क्या बोलती थी यहाँ पर, आपको मैंने दो रिटर्न समझाई, एक आर वन समझाई, ठीक है, एक टू बी समझाई। आर वन से आपका आउटवर्ड यानी आउटवर्ड डिटेल आ गई, आउटपुट GST आता था ना यहाँ से, क्लियर है ना, आर वन से आउटपुट GST आता था और टू बी से आपका इनपुट GST आता था, और दोनों का आप इसमें से माइनस करोगे तो आपका नेट, नेट टैक्स आ जाता था, ठीक है। आप मुझे आंसर देना, लॉजिकली आंसर देना, मैंने आपको अभी कुछ नहीं बताया और हो सकता है कि आप तो आपको पता हो, लॉजिकली आंसर दो कि 18% मुझे कैलकुलेट करना है, मैं किस वैल्यू पर करूं, मैं नेट वैल्यू पर करूं या मैं इस आर वन की आउटपुट वैल्यू पर करूं। अंदर से आवाज़ क्या आती है कि भाई जितने का टैक्स बनता है नेट, जितने का नेट टैक्स बनता है उतने पे ही तो करनी चाहिए। लेकिन लॉ में ना क्लैरिटी नहीं थी, सेक्शन 50 के अंदर क्लैरिटी नहीं थी कि किस अमाउंट पे होगा। डिपार्टमेंट क्या बोलता था पता है कि आप ना इस पे दे दो, जो आपका आउटपुट टैक्स, मतलब इनपुट माइनस मत करो, जो आउटपुट टैक्स बन रहा है उसके ऊपर आप हमको इंटरेस्ट दे दो। लगता है ना कहीं से गलत हो रहा है, क्योंकि आउटपुट पे इंटरेस्ट क्यों भाई, गवर्नमेंट के रिगार्डिंग मेरी कितनी लायबिलिटी है, मुझे आउटपुट टैक्स थोड़ी गवर्नमेंट को देना होता। ध्यान करो, पहली क्लास गवर्नमेंट जब मेरे से ये मांगने आ गई थी मुझे गुस्सा आ गया था, और गवर्नमेंट आज मेरे से इसके ऊपर अगर इंटरेस्ट मांगेगी तो मेरे को गुस्सा नहीं आएगा। तो गुस्सा मेरे को ही नहीं, बहुत सारे टैक्स पेयर्स को आया, उन्होंने कोर्ट में केस गया, काफ़ी सारे केसेस गए, जब लिटिगेशन बहुत ज़्यादा हो गया और कोर्ट ने भी बोला, कोर्ट ने टैक्स पेयर की बात ही मानी ज़्यादातर जगह पर और बोला कि भाई नेट के ऊपर ही आपको पे करना है। नेट जो आपका टैक्स बनता है ना, भाई मेरी लाइबिलिटी कितनी है सरकार को देने की, इतनी लाइबिलिटी है ना, तो मैं इसके ऊपर अठारह परसेंट लगाऊंगा। आप बोल रहे हो कि भाई इसके ऊपर लगाओ। मान लीजिए दस करोड़ का मैंने सेल करी और आठ करोड़ की मैंने परचेज का इनपुट आ गया मेरा, दस करोड़ का आउटपुट GST है, आठ करोड़ का ये है, दो करोड़ का मेरा नेट, तो मेरे को सरकार को दो करोड़ की लाइबिलिटी तो है, तो सरकार मेरे से टैक्स मांगे तो भाई दो करोड़ पे अठारह परसेंट मांग ले, चलो ठीक है। आप बोल रहे हो दस करोड़ के ऊपर अठारह परसेंट का टैक्स, ये क्या बात हुई, लॉजिकल नहीं है ना। तो गवर्नमेंट ने भी माना, इसीलिए फिर गवर्नमेंट ने बाद में इसको क्लैरिफाई कर दिया। आज की डेट में जो गवर्नमेंट ने बोला हुआ है कि नेट टैक्स लाइबिलिटी जो ये आती है इसके ऊपर आप एटीन परसेंट टैक्स दे दीजिए, ठीक है। लेट फीस हम डिस्कस कर ही चुके हैं। उसके बाद revision of GST return, GST की कोई भी रिटर्न आप रिवाइज नहीं कर सकते। तो फिर सर कोई गलती हो गई तो क्या करेंगे, गलती हो गई तो उसको अगली रिटर्न में ठीक करो, ठीक है। नेक्स्ट अपकमिंग जो रिटर्न है उसमें आप ठीक कर सकते हो। उसके बाद नीचे मैंने आपको एक चार्ट दिया, जो सारी रिटर्न्स हमने समझी है उसको मैंने एक समरी चार्ट दिया हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हो अपने रेफरेंस के लिए, ठीक है। ये एक रेफरेंस के लिए चार्ट है। सो गाइज क्विकली रिकैप करते हैं, क्विकली आपको रिकैप करा देता हूँ जल्दी से कौन कौन सी रिटर्न्स हमने समझी हैं, और अगले सेशन से हम क्या करेंगे, आपको GSTR 1 को बिल्कुल डिटेल में समझाना मैं स्टार्ट करूंगा। और अब आपका प्रैक्टिकल समझ लो ऑलमोस्ट स्टार्ट हो ही चुका है। एक्सेल वेक्सेल में अब इसी तरीके का सेटअप आपको देखने को मिलेगा अब, क्योंकि सारे जो भी प्रैक्टिकल सेशंस होंगे उसमें मुझे कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी और बहुत सारे इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए अब सेटअप थोड़ा सा चेंज हो गया है। जल्दी से क्विकली रिकैप करो। GSTR 1 हमारी किसके लिए होती है, Outward Supply की डिटेल जाती है। टू ए हमारी होती है, इनपुट की डिटेल आती है, लेकिन वो एक डायनेमिक रिटर्न होती है। टू बी जो हमारी होती है उसमें भी इनपुट की डिटेल आती है, लेकिन वो एक स्टैटिक रिटर्न होती है। GSTR 2A खत्म हो चुकी है, काट दो, थ्री हमारी आज तक आई नहीं है। थ्री बी के अंदर हमारा GSTR 1 से ऑटोमेटिकली डेटा थ्री बी में आता है और टू बी से थ्री बी में आता है, और थ्री बी में जो नेट टैक्स बनता है वो हम पे कर देते हैं। ये जो Returns होती हैं एक रेगुलर टैक्स पेयर के लिए रिटर्न होती हैं, एक रेगुलर टैक्स पेयर के लिए Returns होती हैं। GSTR 4 जो होती है वो एक कंपोजिट सप्लायर के लिए रिटर्न होती है। GSTR 5 आपको कब फाइल करनी होती है, GSTR 5 तक फाइल करनी होती है जब आप एक foreign non resident taxable person होते हैं, इंडिया में कुछ टाइम के लिए आप आए हो तब आपको ये फाइल करनी होती है। GSTR 5A जो हमारी होती है ऑन OIDAR की सर्विसेज जो होती है, ऑनलाइन डेटा एक्सेस की जो सर्विसेज होती हैं, उस केस में आपको 5A वाली रिटर्न फाइल करनी होती है। और GSTR 4, 5, 5A अगर आप ये फाइल करते हैं तब आपको ये वाली रेगुलर वाली रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं होती है। GSTR 6 किसके लिए होती है, input service distributor. Input service distributor को खाली ओनली GSTR 6 file करनी होती है, रेगुलर Returns उसके लिए एप्लीकेबल नहीं होती हैं। GSTR 7 किसके लिए होती है, एक एंटिटी जिसको टीडीएस डिडक्ट करना होता है, वो कौन सी एंटिटी होती है, गवर्नमेंट अंडरटेकिंग्स होती हैं, उसको GSTR 7 file करनी होती है। लेकिन यहाँ पर GSTR 7 के साथ साथ उनकी जो रेगुलर Returns होती हैं वो भी उनको फाइल करनी होती हैं। GSTR 8 किसके लिए होता है, टीसीएस जिनका डिडक्ट होता है, टीसीएस जिनका डिडक्ट नहीं होता, जिनको टीसीएस डिडक्ट करना होता है, और ई कॉमर्स ऑपरेटर्स जो होते हैं अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो, इन सबको जीएसटीआर 9 फाइल करने की रिक्वायरमेंट आती है और इसके साथ साथ रेगुलर Returns भी इनको फाइल करनी होती है। नाइन ए जो हमारी होती है कट चुकी है क्योंकि नाइन ए की जगह हमारी GSTR 4 आ चुकी है अब, तो नाइन ए हमारी एनुअल रिटर्न खत्म हो चुकी है। अच्छा, GSTR 4 के साथ साथ C M P zero eight भी ध्यान रखना, कंपोजिट सप्लाई टैक्स की payment C M P zero eight के थ्रू करता है। नीचे आ जाइए, GSTR 9 जो होती है वो एनुअल रिटर्न होती है, नाइन ए हमारी कट चुकी है, नाइन सी हमारी रिकंसिलेशन स्टेटमेंट। पहले साल, पिछले साल तक क्या होता था, इसमें सी ए सी एम ए की सर्टिफिकेशन की रिक्वायरमेंट होती थी, लेकिन अब ये सेल्फ सर्टिफिकेशन बेसिस पे हो चुका है। GSTR 10 हमारी फाइनल रिटर्न होती है जो कि आपको कैंसलेशन के 3 मंथ के बाद, अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, आ, एक होती है एप्लीकेशन फॉर कैंसलेशन, एप्लीकेशन के 3 मंथ बाद नहीं, जब आपकी एप्लीकेशन डिपार्टमेंट ने अप्रूव करी है तो उस अप्रूवल के 3 मंथ के बाद GSTR 10 आपको फाइल करनी होती है, ठीक है। GSTR 11 जो होती है वो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जिसके पास होता है, UIN number, foreign diplomat में जो होते हैं उनके लिए GSTR 11 होती है। तो गाइज आपको मैंने आज एक पूरा डिटेल ओवरव्यू दिया जो Returns GST के अंदर होती हैं। कल से स्टार्ट करेंगे आर वन को समझना बिल्कुल ही डिटेल में। चलिए guys, thank you so much for joining today's session, have a great time, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।